जय हिंद एवरीवन, आज हम लोग जनवरी से अगस्त मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस करेंगे। इसमें हम लोग 500 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट जो national international है उसको डिस्कस करेंगे और इसमें 200 से 250 Bihar Special Current को मैंने लास्ट में इंक्लूड किया है। अगर आप बीपीएससी की एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए video बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि किस तरह के करंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड है उसी को मैंने इसमें इंक्लूड किया है। तो चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इसमें हम लोग 500 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को डिस्कस करेंगे जो national और international है, और लास्ट में Bihar Special को भी मैंने इस video में इंक्लूड किया है। अगर आप January से August तक करंट पढ़े हैं तो आपका पूरा इसमें रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। किस विद्युत संयंत्र को स्वर्ण शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो कहलगांव बिजली संयंत्र, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश बना कौन? भारत। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर रखा गया, क्या रखा गया? अस्मिता महिला लीग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारतीय निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन के रूप में चुना? तो सचिन तेंदुलकर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए इस सेशन का नाम ही है फटाफटCURRENT, ठीक है। हम लोग बहुत कम समय में अधिक से अधिक करंट को डिस्कस करेंगे, इसमें ज़्यादा हम लोग डिटेल से डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट है, इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या नाम दिया है? तो प्रज्ञान, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, ब्रिक्स समूह का शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया गया? ठीक है, तो दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में, दक्षिण अफ्रीका की अध्यक्षता में। नेक्स्ट है, कमल के फूल के नई किस्म नामो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, national botanical research institute Lucknow के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है, पीएम उषा अभियान का संबंध किससे है? ठीक है, तो ये शिक्षा मंत्रालय से है। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया, किसे दिया गया? रतन टाटा को दिया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में किऊल महोत्सव मनाया गया? तो लखीसराय में, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा स्पीयर फिशिंग क्या है? ठीक है, तो ये एक ईमेल या इलेक्ट्रॉनिक संचार स्कैम है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में राम वृक्ष बेनीपुरी का स्मारक बनाया जाएगा? तो मुजफ्फरपुर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत तिब्बत विचार अध्ययन केंद्र बनाया गया, कहाँ पे बनाया गया? ये गया में बनाया गया। नेक्स्ट है, नीतीश कुमार ने सोने का हाथ पुस्तक का विमोचन किया, इसको किसने लिखा है? ठीक है, तो डॉक्टर राजवर्धन आजाद ने, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने खरीफ महाअभियान 2022 की शुरुआत की। इसके तहत सरकार किसानों की सहायतार्थ कितने प्रतिशत का अनुदान देंगे? ठीक है, तो 90 प्रतिशत का अनुदान देंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री के लैंडिंग जगह को किस नाम से जाना जाएगा? तो शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। नेक्स्ट है, चीन ने पहला नागरिक अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में भेजा, क्या नाम है उनका? गुई हाई चाऊ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, 2023 को किसे लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो पीएम नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, इसरो ने किस देश के सेवन सैटेलाइट को PSLV C fifty six rocket से लॉन्च किया? तो सिंगापुर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सांस्कृतिक महोत्सव आदि पेरक्कू कहाँ मनाया गया? ठीक है, तो तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट है, 2023 को ट्रैकोमा को ख़त्म करने के लिए डब्ल्यू एच ओ द्वारा मान्यता प्राप्त आठवां देश बना, कौन बना? इराक। नेक्स्ट है, एक जिला एक उत्पाद को लागू किया, किसने लागू किया? गुजरात ने। नेक्स्ट है, खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का नाम है, क्या है? हल्ला बोल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, अनवरुल हक कक्कड़ किस देश के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने? तो पाकिस्तान के, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जी ट्वेंटी फिल्म महोत्सव कहाँ शुरू हुआ? ठीक है, तो नई दिल्ली में शुरू हुआ। नेक्स्ट है, एसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार भारत कब तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी? तो 2027 तक। नेक्स्ट है, भारत के पहले थ्री डी मुद्रित डाक घर का उद्घाटन कहाँ किया गया? ठीक है, तो बेंगलुरु में किया गया। नेक्स्ट है, आरबीआई ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो उद्गम पोर्टल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों को पंजीकृत करने के लिए अतिथि पोर्टल लॉन्च किया? तो केरल। नेक्स्ट है, कहाँ के मैटी केले को जीआई टैग मिला? तो कन्याकुमारी के मैटी केले को जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट है, महिला फीफा विश्व कप 2023 का खिताब जीता, किसने जीता? स्पेन ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस क्रिकेटर को चुनाव आयोग द्वारा नेशनल आइकॉन के रूप में नामित किया गया? तो सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट है, कितने देशों को ब्रिक्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया? तो छह देशों को। नेक्स्ट है, किस सरकार के द्वारा लकी बिल ऐप लॉन्च किया गया? तो केरला के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में अज्ञात सैनिकों की कब्र पर श्रद्धांजलि अर्पित की? तो ग्रीस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, 2023 को जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले 30 वर्षों में भारत में कितने प्रतिशत पक्षी प्रजाति प्रजातियों में कमी आई है? तो 60 परसेंट की कमी आ गई है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष बने जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। नेक्स्ट है, नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय। नेक्स्ट है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 1959 किसे दिया गया? तो दलाई लामा को दिया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है और लास्ट है, नेटो का साइबर रक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड 2023 कहाँ आयोजित हुआ? ठीक है, तो तैलीन एस्टोनिया में। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे? तैलीन एस्टोनिया में इसको आयोजित किया गया।
पहला है, यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाने वाला बीसवां सदस्य देश बना क्रोएशिया। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। नेक्स्ट है, अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? तो अक्षरधाम एक्सप्रेस कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश ने इबोला रोग के प्रकोप के अंत की घोषणा की? तो युगांडा। ठीक है।
नेक्स्ट है, जर्मनी के बाद हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला विश्व का दूसरा और एशिया का पहला देश बना। कौन बना? चीन बना। ठीक है, यानी पहला देश कौन है? जर्मनी, उसके बाद चीन बना। नेक्स्ट है, एफएओ ने कहा अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 के उद्घाटन समारोह का आयोजन किया रोम, इटली में। नेक्स्ट है, विश्व आर्थिक मंच ने चौथी औद्योगिक क्रांति के केंद्र की स्थापना के लिए स्थान चुना, हैदराबाद तेलंगाना में। नेक्स्ट है, जापान को पीछे छोड़कर भारत विश्व का डैश सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना, तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बना। ठीक है, नेक्स्ट है, फुल ब्रूड रोग से मधुमक्खियों की होने वाली मौतों को रोकने के लिए दुनिया की पहली वैक्सीन इस्तेमाल को किस देश ने मंजूरी प्रदान की? ठीक है, तो अमेरिका ने मंजूरी प्रदान किया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के अमेठी में भारत एवं किस देश ने संयुक्त रूप से ए के टू जीरो थ्री असोल्ट राइफलों का उत्पादन शुरू किया? तो रूस। ठीक है, नेक्स्ट है, लुमिनस कंपनी द्वारा भारत का पहला हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल कारखाना कहाँ बनाया जाएगा? ठीक है, तो उत्तराखंड में बनाया जाएगा। किसके द्वारा बनाया जाएगा? लुमिनस कंपनी द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट है, चुनाव आयोग ने मैथिली ठाकुर को किस राज्य का स्टेट आइकॉन नियुक्त किया? तो बिहार का। नेक्स्ट है, सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी? तो शिवा चौहान। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने मटिया बाग हवा महल का अधिग्रहण किया? ठीक है, तो असम, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य में दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर्ज की गई? तो हरियाणा में। ठीक है, नेक्स्ट है, किसने चीन के सहयोग से पोखरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया? तो नेपाल ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग वन लाइनर डिस्कस कर रहे हैं, इसमें हम लोग बहुत कम समय में अधिक से अधिक करंट को डिस्कस करेंगे। ठीक है, किस राज्य में वॉल ऑफ पीस म्यूरल बनी? तो केरल में। ठीक है, नेक्स्ट है, दीदी सुरक्षा कवच अभियान शुरू किया गया पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है, विश्व का पहला ताड़ के पत्तों का पांडुलिपि संग्रहालय खोला गया, कहाँ पे खोला गया? केरल में। नेक्स्ट है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया, कहाँ किया? मणिपुर में। ठीक है, नेक्स्ट है, 7 जनवरी को किस राज्य सरकार ने जाति सर्वेक्षण शुरू किया? तो बिहार ने शुरू किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किस प्रदेश में बेली सस्पेंशन ब्रिज का उद्घाटन किया गया? तो जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है, देश के पहले पर्पल फेस्ट का आयोजन, पर्पल फेस्ट का आयोजन कहाँ किया गया? गोवा में किया गया। नेक्स्ट है, चेरचेरा महोत्सव कहाँ मनाया गया? छत्तीसगढ़ में मनाया गया। नेक्स्ट है, किसे अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया जाएगा? डी वाई चंद्रचूड़ को सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट है, उस्मानाबाद जिला अदालत किस राज्य की पहली ई कोर्ट बन गई? ठीक है, यानी महाराष्ट्र की। नेक्स्ट है, मनप्रीत मोनिका सिंह ने किस देश में पहली महिला सिख न्यायाधीश के रूप में शपथ ली? तो अमेरिका में। बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन है? मनप्रीत मोनिका सिंह। नेक्स्ट है, इंदौर मध्य प्रदेश में आयोजित
सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन के मुख्य अतिथि थे। कौन थे? डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली। कहाँ के? गुयाना के राष्ट्रपति थे। बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, किसे पतंग राव कदम पुरस्कार मिला? तो आदर पूनावाला को। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? जापान शीर्ष पर है और भारत का स्थान 85। ठीक है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन रहा? दिल्ली। नेक्स्ट है, किस देश के कप्तान ह्यूगो लोरिस ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लिया? तो फ्रांस। नेक्स्ट है, 1 अप्रैल 2023 में पेट्रोल में कितने प्रतिशत एथेनॉल मिलाने की घोषणा की गई? तो 20%, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री ने वाराणसी से कहाँ तक दुनिया के सबसे लंबे क्रूज गंगा विलास लॉन्च किया? तो डिब्रूगढ़। नेक्स्ट है, 15वीं हॉकी विश्व कप का उद्घाटन कहाँ हुआ? कटक में हुआ। नेक्स्ट है, किसने प्रतिष्ठित गोल्डन पिकॉक CSR award जीता? तो जिंदल स्टील ने। ठीक है। नेक्स्ट है, किस राज्य का कोल्लम भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना? तो केरल का कोल्लम, ठीक है, संविधान साक्षर जिला बना भारत का पहला। ठीक है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के कितने द्वीपों का नामकरण परमवीर चक्र विजेता के नाम पर किया गया? तो 21, 21। नेक्स्ट है, ममानी महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो लद्दाख में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, ऑरेंज फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो नागालैंड में सेलिब्रेट किया। 2023 को 74वें गणतंत्र दिवस पर भारत के मुख्य अतिथि थे अब्दुल फतेह अल सीसी, जो मिस्र के राष्ट्रपति थे। ठीक है। नेक्स्ट है, किस रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया? तो विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, यूनेस्को ने किस देश के ओडेसा को डेंजर साइट में एक विश्व धरोहर घोषित किया? तो यूक्रेन के। नेक्स्ट है, भारत ने 12 से अधिक चीते लाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया? दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट है, किसे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर राष्ट्रीय योगदान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो doctor Sunil Krishnan, most important है। नेक्स्ट है, ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया गया आसिफ शेख, जो नेपाल के हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? निकहत जरीन। नेक्स्ट है, किस राज्य की हर गांव हरियाली पहल ने 90 लाख पौधे लगाने का रिकॉर्ड बनाया? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है,
गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता? उत्तराखंड। नेक्स्ट है, किस भारतीय खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? मुरली विजय। नेक्स्ट है, बायोएशिया 2023 के लिए भागीदार देश के रूप में किसे नामित किया गया? यूके को। नेक्स्ट है, 31 जनवरी 2023 जी ट्वेंटी की पहली बैठक कहाँ शुरू हुई? पुडुचेरी में। बहुत इंपॉर्टेंट। कहाँ हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया? ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में स्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया। इसका जो आधारशिला रखे हैं वो रखे हैं पीएम नरेंद्र मोदी। ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है कि हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया है, इसका आधारशिला किसके द्वारा रखा गया है? तो पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा रखा गया। ठीक है, नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी? ठीक है, तो ये रयाना बरगानी बनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत की पहली वायुसेना हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया? ठीक है, तो चंडीगढ़ में किया है। नेक्स्ट है, कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल टेफून का परीक्षण किया, किसके द्वारा किया गया है? तुर्की के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, अराकू कॉफ़ी को जैविक प्रमाण पत्र मिला, ये कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जब पूरी वीडियो देख लीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि किस तरह का करंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया है। सिर्फ इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड है उसी करंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया है। नेक्स्ट है, किस देश ने basic plan on ocean policy को अपनाया? ठीक है, तो जापान के द्वारा अपनाया गया है। नेक्स्ट है, कोंध जनजाति द्वारा किस राज्य में बिहान मेला मनाया गया? ठीक है, तो उड़ीसा में मनाया गया। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने कहाँ बुलंद भारत अभ्यास आयोजित किया? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत और किस देश के बीच गोपालगंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन हुआ? ठीक है, तो बांग्लादेश में। नेक्स्ट है, किस राज्य की पुलिस ने ऑपरेशन मर्यादा चलाया? ठीक है, तो उत्तराखंड के पुलिस ने ऑपरेशन मर्यादा चलाया है। नेक्स्ट है, भारत ने किस देश में सितवे बंदरगाह, बहुत इंपॉर्टेंट है, का संचालन शुरू किया? तो म्यांमार में शुरू किया। नेक्स्ट है, Laureus sportsman of the year 2023 award जीता। ठीक है, लियोन मेसी ने जीता है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट है, किस बंदरगाह को सागर श्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया गया? तो कोची बंदरगाह को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसे अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अंजुम मौदगिल को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, चक्रवात से प्रभावित किस देश के लिए भारत ने ऑपरेशन करुणा शुरू किया? ठीक है, तो म्यांमार के लिए। म्यांमार में चक्रवात आने से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था, उससे बचाने के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन करुणा शुरू किया था। नेक्स्ट है, स्पेस एक्स ने दूसरी पीढ़ी के कितने स्टारलिंक उपग्रह को ऑर्बिट में लॉन्च किया? तो 22 को लॉन्च किया था। नेक्स्ट है, किस देश ने भारत की डिजिटल भुगतान प्रणाली यूपीआई को अपनाने की इच्छा जताई? जापान ने। नेक्स्ट है, अरब लीग का बत्तीसवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया जिद्दा में। नेक्स्ट है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में किस पारंपरिक खेल को शामिल किया जाएगा? गतका, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गतका खेल पंजाब का है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में इसको शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश में 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया जाएगा? तो नेपाल में 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट है, किसने इटालियन ओपन 2023 जीता? ठीक है, तो डेनियल मेदवेदेव ने जीता है। नेक्स्ट है, माउंट एटना ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? ठीक है, तो इटली में स्थित है। माउंट एटना ज्वालामुखी स्थित है इटली में। नेक्स्ट है, अल मोहद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? ठीक है, भारत और सऊदी अरब के बीच हुआ है। नेक्स्ट है, यूटी खादर, बहुत इंपॉर्टेंट है, यूटी खादर किस राज्य की विधानसभा के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने? ठीक है, तो कर्नाटक के बने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, शराब पर स्वस्थ चेतावनी लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो आयरलैंड बने हैं। नेक्स्ट है, किसने टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता? तो जॉर्जी गोस्पोडिनोव जीता, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भोटो यात्रा उत्सव कहाँ मनाया गया? तो नेपाल में मनाया गया है। नेक्स्ट है, कॉप 28 अध्यक्ष की सलाहकार समिति में शामिल हुए कौन? मुकेश अंबानी को इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, व्लादिवोस्तोक बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो रूस में स्थित है। नेक्स्ट है, सिटी ऑफ डेड किस देश में स्थित है? तो मिस्र में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बांद्रा वर्सोवा समुद्री पुल का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? बीडी सावरकर के नाम से रखा जाएगा। नेक्स्ट है, आईफा अवार्ड्स 2023 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता? तो ऋतिक रोशन ने, बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिफ्टी सेवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? ठीक है, तो दामोदर मौजो को मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये क्वेश्चन आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन का बाहरी लेखा परीक्षक किसे नियुक्त किया गया? तो गिरीश चंद्र मुर्मू को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है, देवी लोक महोत्सव की शुरुआत हुई, मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत हुई है। ठीक है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस जो 31 मई को मनाया जाता है की थीम थी, इस बार की जो थीम थी, हमें भोजन चाहिए तंबाकू नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, किस देश ने 2030 तक चांद पर इंसान को भेजने की घोषणा की? तो चीन ने। नेक्स्ट है, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने learning management information system dash launch किया। ठीक है, तो इसका नाम क्या है? सक्षम लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, भारत में कहाँ पहली बार शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ स्टार्टअप फोरम का आयोजन किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजन किया गया। नेक्स्ट है, चलने का अधिकार यानी राइट ऑफ वर्क को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य। ठीक है, तो पंजाब पहला राज्य है जो चलने के अधिकार को लागू किया है। चलने का अधिकार जैसे रोड में गाड़ी चलती है, उसी प्रकार उन्होंने कहा है कि एक साइकिल का भी हो और एक लोगों के चलने के लिए भी एक साइड में हो। ठीक है, तो ये सबसे पहला राज्य कौन है चलने के अधिकार को लागू करने वाला? पंजाब है। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने देश में ई कोर्ट तथा ई फाइलिंग को बढ़ावा देने के लिए डैश लॉन्च किया। ठीक है, उन्होंने ई फाइलिंग 2.0 लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा जनगणना भवन का उद्घाटन किया? तो नई दिल्ली में। इसमें क्या किया जाएगा? यहाँ 1981 से लेकर अब तक के सभी जनगणना को संकलित किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का पहला पूर्ण ई गवर्नेंस राज्य बना, तो केरल बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, कौन सा नगर निगम central bank digital currency CBDT को उपयोग करने वाला भारत का पहला नगर निगम बना? तो पटना नगर निगम, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, दिल्ली सरकार ने ग्रीष्म ऋतु में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए कौन सा प्लान जारी किया? ठीक है, तो समर एक्शन प्लान उन्होंने जारी किया है। नेक्स्ट है, स्वच्छ भारत मिशन के तहत केरल का कौन सा जिला भारत का पहला ओडीएफ प्लस, ठीक है, ओपन डेफिकेशन फ्री जिला बना? तो वायनाड, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट ने देश के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बहुभाषी AI artificial intelligence chat bot dash launch की। ठीक है, तो जुगलबंदी लॉन्च की गई है। नेक्स्ट है, किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर किया यानी हटा दिया है? श्रीलंका ने। नेक्स्ट है, जापान के हिरोशिमा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, किनके द्वारा किया गया? पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। कहाँ पे? हिरोशिमा, जापान के हिरोशिमा में। नेक्स्ट है, माउंट एवरेस्ट पर 27वीं बार चढ़ने वाली पर्वतरोही, ठीक है, कामी रीता शेरपा। नेक्स्ट है, भारत और किस देश में अच्छी ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए ग्रीन हाइड्रोजन टास्क फोर्स का गठन किया? ऑस्ट्रेलिया, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। नेक्स्ट है, किसने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए फिट 455 पैकेज की शुरुआत की? तो यूरोपीय संघ ने। बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसने मालदीव में तटरक्षक बंदरगाह एकता हरवल की आधारशिला रखी? तो राजनाथ सिंह ने। नेक्स्ट है, किसे इटली की लग्जरी फैशन ब्रांड गुच्ची ने अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना? तो आलिया भट्ट को। बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस देश के ग्रेट ग्रैंडफादर पेड़ को दुनिया का सबसे पुराना पेड़ घोषित किया? तो चिली का। नेक्स्ट है, आईपीएल 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो चेन्नई सुपर किंग ने पांचवी बार जीता है। नेक्स्ट है, आईफा अवार्ड 2023 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता दृश्यम 2 ने। नेक्स्ट है, the book made in India 75 year of business enterprise लिखी किसके द्वारा लिखी गई है? अमिताभ कांत। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चक्रवात मौका, साइक्लोन मौका का नामकरण किया, इसका नाम किसके द्वारा दिया गया है? तो यमन के द्वारा दिया। नेक्स्ट है, वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2023 किसके द्वारा जीता गया है? तो लूका ब्रेसल के द्वारा जीता गया। नेक्स्ट है, वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप 2023 जीता गया डिंग लिरेन के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया, किसे चुना गया है? अजय बंगा को चुना गया है। नेक्स्ट है, किस राज्य के माता नी पछेडी, बहुत इंपॉर्टेंट है, माता नी पछेडी को जीआई टैग मिला? ठीक है, तो गुजरात के माता नी पछेडी को जीआई टैग मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस भारतीय को ब्रिटेन का member of the order of the British Empire मिला? तो डॉक्टर एम एन नंद कुमार को मिला है। नेक्स्ट है, त्रिशूर पूरम उत्सव का आयोजन किया गया, कहाँ पे किया गया है? केरल में किया गया। नेक्स्ट है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक, भारत की रैंक 161, ठीक है, सबसे पहले स्थान पर कौन है? नॉर्वे है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारिता के लिए पुलित्जर पुरस्कार 2023 मिला न्यूयॉर्क टाइम्स को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, तुंगनाथ मंदिर स्थित है, कहाँ पे स्थित है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है, Draupadi Murmu from tribal hinterlands Raisina hills book लिखी गई किसके द्वारा? कस्तूरी रे के द्वारा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले में लिथियम का पता चला है? तो नागौर जिले में। नेक्स्ट है, फोर्टी सेकंड आसियन समिट का आयोजन कहाँ हुआ? बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडोनेशिया में हुआ है। नेक्स्ट है, सुपर कंप्यूटर ऐरावत विकसित किया गया, ठीक है, तो किसके द्वारा? सी डैक पुणे के द्वारा विकसित किया गया है। Centre for development of advance computing के द्वारा डेवलप किया गया है। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी को किस देश का companion of the order of Logohu मिला? ठीक है, तो पपुआ न्यू गिनी का। ये पपुआ न्यू गिनी का सर्वोच्च सम्मान है जिसे नरेंद्र मोदी को दिया गया है। नेक्स्ट है, पारंपरिक खेल गतका किस राज्य से संबंधित है? तो पंजाब से संबंधित है। नेक्स्ट है, क्वाड शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया जाएगा भारत में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना किस राज्य में शुरू किया गया? तो झारखंड में शुरू किया गया है। नेक्स्ट है, पुस्तक पार्टीशंस फ्रीडम के लेखक कौन है? तो राम माधव है। नेक्स्ट है, फोर्टी नाइन्थ जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ कहाँ पे? Hiroshima, Japan. Bharat ने किस फ्रांसीसी रेल कंपनी को स्लीपर कोच वाली हंड्रेड वंदे भारत ट्रेन बनाने का टेंडर दिया? ठीक है, तो किस कंपनी को दिया है? एल्स्टॉम कंपनी को। ये फ्रांस की एक कंपनी है, इस कंपनी को भारत ने हंड्रेड वंदे भारत ट्रेन बनाने का टेंडर दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट करंट है, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the yellow star प्रदान किया? ठीक है, तो सूरीनाम के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने यूनेस्को में पुनः शामिल होने की घोषणा की? किसने घोषणा की? अमेरिका ने घोषणा की, ठीक है। 2019 को अमेरिका यूनेस्को से बाहर हो गया था, ठीक है, फिर अभी घोषणा किया है कि हम यूनेस्को में शामिल हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व बैंक ने बांग्लादेश की राजधानी ढाका में अपनी पहली परियोजना शुरू की, ठीक है। कौन सी परियोजना है? सड़क सुरक्षा परियोजना, ठीक है। ये परियोजना किस लिए लाया गया है? सड़क दुर्घटना को कम करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, अप्सुजा इंफ्राटेक कंपनी द्वारा दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड हिंदू मंदिर कहाँ बनाया जाएगा? तेलंगाना में बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक ने पूर्वोत्तर भारत में नागालैंड में कहाँ अपना उप कार्यालय खोला? ठीक है, तो कोहिमा में। नेक्स्ट है, जी ट्वेंटी के अंतर्गत साइंस ट्वेंटी का दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ हुआ? ठीक है, तो भोपाल में हुआ, मध्य प्रदेश के भोपाल में। नेक्स्ट है, साइंस ट्वेंटी की जो थीम थी, ठीक है, connecting science to society and culture, ठीक है। नेक्स्ट है, किस राज्य में राजा कृषि उत्सव या स्विंग फेस्टिवल मनाया गया? ठीक है, तो उड़ीसा में। नेक्स्ट है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव विकसित किया जा रहा है, कहाँ पे? थाने, महाराष्ट्र के थाने में विकसित किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि प्राइम ब्लास्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया, किसके द्वारा किया गया? डीआरडीओ के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, भारत फ्रांस तथा यूएई के बीच त्रिपक्षीय सहयोग समुद्री साझेदारी अभ्यास का आयोजन हुआ, कहाँ पे हुआ? ओमान की खाड़ी में, ठीक है, कहाँ पे? ओमान की खाड़ी में। नेक्स्ट है, डीआरडीओ द्वारा भारतीय नौसेना के लिए विकसित पनडुब्बी रोधी एंटी सबमरीन डैश का सफल परीक्षण किया, ठीक है, क्या नाम है इसका? टॉरपीडो वरुणास्त्र, ठीक है। नेक्स्ट है, ईरान ने अपनी पहली हाइपरसोनिक मिसाइल डैश का परीक्षण किया, ठीक है, यानी फतह का परीक्षण किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, इंडोनेशिया में बहुराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास कोमोडो 2023 में भारतीय नौसेना जहाज डैश ने भाग लिया, किसने भाग लिया? आईएनएस सतपुड़ा ने भाग लिया। नेक्स्ट है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ की पहली महिला महासचिव बनी, कौन बनी? सेलेस्टे सोलो, ठीक है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है, सांची को विकसित किया जा रहा है। नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम क्या थी? प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान। नेक्स्ट है, फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता नोवाक जोकोविच ने जीता। नेक्स्ट है, बांग्लादेश ने अरब सागर में आए तूफान को नाम दिया, क्या नाम दिया? बिपरजॉय, ठीक है। नेक्स्ट है, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में पहला स्थान मिला मध्य प्रदेश को। नेक्स्ट है, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ उद्योग का पुरस्कार मिला, ठीक है, बरौनी ताप विद्युत केंद्र बेगूसराय को मिला जो बिहार में है, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व स्क्वॉश चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता मिश्र ने जीता, ठीक है, किसको हराकर? मलेशिया को हराकर जीता। इसका जो आयोजन किया गया था वो चेन्नई में किया गया था, ठीक है, मिश्र ने जीता है। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला कबड्डी लीग का आयोजन कहाँ हुआ? ठीक है, तो दुबई में हुआ है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने नंद बाबा दुग्ध मिशन शुरू किया? ठीक है, किसने किया है? उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट है, पहला जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? ठीक है, तो उड़ीसा राज्य में किया गया है। नेक्स्ट है, किस देश की company Alstom 100 Vande Bharat train बनाएगी? तो फ्रांस की कंपनी बनाई। महाराष्ट्र में मौखिक स्वच्छता अभियान के लिए किसे स्माइल एम्बेसडर नामित किया गया? सचिन तेंदुलकर को नामित किया गया है। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका के नेतृत्व वाले समुद्री गठबंधन से कौन देश हटा? ठीक है, तो यूएई इससे हट गया है। ठीक है, किसने ड्रोन के माध्यम से दवा वितरण का सफल परीक्षण किया? तो दुबई ने। नेक्स्ट है, किस राज्य में दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड हिंदू मंदिर बन रहा है? तो तेलंगाना में। नेक्स्ट है, जूनियर पुरुष एशिया कप हॉकी का खिताब जीता भारत ने। नेक्स्ट है, किस देश में जलमग्न मिट्टी का ज्वालामुखी देखा गया? नॉर्वे में। नेक्स्ट है, नासा ने अंतरिक्ष में एक नए चाँद की खोज की, उसका नाम है क्वासी मून। बहुत इंपॉर्टेंट करंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत ने किस देश के साथ बिजली निर्यात हेतु समझौता किया? नेपाल के साथ किया गया है। नेक्स्ट है, नेटो का आर्कटिक सैन्य अभ्यास कहाँ हुआ? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, फिनलैंड में हुआ है। नेक्स्ट है, कौन देश 2025 में आईयूसीएन की विश्व संरक्षण कांग्रेस की मेजबानी करेगी? तो यूएई करेगी। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के अहमदनगर का नाम बदलकर किया गया, क्या किया गया? अहिल्या नगर कर दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत कहाँ integrated command and control centre की स्थापना की गई? ठीक है, तो श्रीनगर में। नेक्स्ट है, भारत की पहली lithium ion cell manufacturing giga factory Gujarat में स्थापित करेगी। ठीक है, गुजरात में किसके द्वारा किया जाएगा? तो ये टाटा ग्रुप के द्वारा किया जाएगा। ठीक है, टाटा ग्रुप के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का पहला कार्बन मुक्त गाँव भिवंडी कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो महाराष्ट्र में विकसित किया जा रहा है। नेक्स्ट है, लेवेंडर महोत्सव मनाया गया, कहाँ मनाया गया? जम्मू एंड कश्मीर में मनाया गया। नेक्स्ट है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष बने अब्दुल्ला मंडोस। ठीक है, नेक्स्ट है, बेंगलुरु में प्रोजेक्ट कुबेर लॉन्च किया गया। ठीक है, किसके द्वारा प्रोजेक्ट कुबेर लॉन्च किया गया? तो ये एसबीआई के द्वारा किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है, किस देश ने डिजिटल जन्म प्रमाण पत्र पेश किया? ठीक है, तो इजराइल ने पेश किया। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप पर रही? तो पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ टॉप पर रही। नेक्स्ट है, 2023 को आईक्यू एयर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया के सबसे प्रदूषित शहर लाहौर, ठीक है, पाकिस्तान का। नेक्स्ट है, किसने पहले भारत नमीबिया संयुक्त आयोग की अध्यक्षता की? एस जयशंकर ने, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज किस देश के लिए रवाना हुआ? तो श्रीलंका के लिए रवाना हुआ। नेक्स्ट है, कौन सा देश क्रूज स्टील का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बना? ठीक है, तो भारत बना है। नेक्स्ट है, खाद्य सुरक्षा सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? केरल, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारत के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला, टाटा ग्रुप को मिला है सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश ने अभ्यास एकता की मेजबानी की? मालदीव ने, ठीक है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने शक्ति स्मार्ट कार्ड योजना शुरू की? तो कर्नाटक ने शुरू की। नेक्स्ट है, किस देश में मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन होगा? बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत में होगा। 27 साल के बाद भारत में मिस वर्ल्ड 2023 का आयोजन होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, केरल के पहले डैश अशोक चक्र विजेता का निधन हुआ, ठीक है। तो पहले अशोक चक्र, ठीक है, जो केरल से संबंधित रखते हैं, उनका निधन हो गया है, उसका नाम है हवलदार अलवी डिक्रू, ठीक है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ जूनियर विश्व कप में कौन देश शीर्ष पर रहा? तो भारत शीर्ष पर रहा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक डिजिटल भुगतान के मामले में कौन देश शीर्ष पर है? यानी सबसे ज़्यादा डिजिटल भुगतान कौन देश करता है? भारत करता है। नेक्स्ट है, फूल उत्सव मिंडोक शुरू हुआ, कहाँ शुरू हुआ? लद्दाख एवं कारगिल में। नेक्स्ट है, किस देश में निप्रो नदी पर कखोवा का बांध टूट गया? तो ये कहाँ है? यूक्रेन में। नेक्स्ट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई सुरक्षा पर पहले वैश्विक सम्मेलन की मेजबानी करेगा, कौन करेगा? ब्रिटेन करेगा। नेक्स्ट है, फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च की, किसके द्वारा किया गया? उत्तर प्रदेश के द्वारा। नेक्स्ट है, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 जीता ऑस्ट्रेलिया ने, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सीएम लर्न एंड अर्न योजना शुरू की गई, ठीक है, किस राज्य के द्वारा? मध्य प्रदेश के द्वारा सीएम लर्न एंड अर्न योजना शुरू की गई। नेक्स्ट है, कोरिया को हराकर हॉकी जूनियर एशिया कप जीता भारत ने, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। संयुक्त सैन्य अभ्यास इकुवेरीन हुआ, ठीक है, किसके बीच हुआ? भारत और मालदीव के बीच हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन शुरू हुआ, कहाँ शुरू हुआ? राजस्थान में शुरू हुआ। कृषि त्यौहार रज मनाया गया, ठीक है, त्यौहार का नाम रज, ये कहाँ मनाया गया? उड़ीसा में। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला देश का दूसरा हर घर जल जिला बना? ठीक है, तो नेक्स्ट है, किस राज्य में बिहू कु उत्सव मनाया गया? बिहू कु उत्सव मनाया गया कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट है, कहाँ की मुख्यमंत्री ने जेलों का नाम सुधार गृह किया? ठीक है, जेलों का नाम क्या कर दिया गया है? सुधार गृह। ठीक है, वो उत्तर प्रदेश के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, पहली पंचायत रैंकिंग कहाँ जारी की गई? ठीक है, तो जम्मू एंड कश्मीर में जारी की गई। नेक्स्ट है, किस देश ने 41 सैटेलाइट को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया? ठीक है, किसने किया? चीन ने किया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, अमेरिका में कहाँ पहले हिंदू अमेरिका शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? ठीक है, कैपिटल हिल में। नेक्स्ट है, 2023 को जारी सिपरी रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार किस देश के पास है? ठीक है, तो चीन के पास है। नेक्स्ट है, भारत में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति पाई गई, कहाँ पे? मिजोरम में। नेक्स्ट है, गृह ज्योति योजना शुरू की गई, कहाँ पे? कर्नाटक के द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने कहाँ बहुराष्ट्रीय अभ्यास खान क्वेस्ट 2023 में भाग लिया? ठीक है, तो मंगोलिया में, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा exercise? Khan quest exercise. Next है, भारत ने किसे हराकर इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीता? ठीक है, तो लेबनान को हराकर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, पनामा में भारत का पहला राजदूत नियुक्त किया गया, ठीक है, सुमित सेठ को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट है, यूरोपीय निबंध पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, अरुंधति रॉय को सम्मानित किया गया। ठीक है, उसके निबंध आज़ादी के लिए उनको ये सम्मान दिया गया। नेक्स्ट है, अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला संघीय जज बनी, ठीक है, तो नुसरत चौधरी, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला पहला बाल्टिक देश बना एस्टोनिया, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया किसको? सलमान रुश्दी को। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे बड़ी रामायण मंदिर का निर्माण होगा कहाँ पे? बिहार में। नेक्स्ट है, भारत के सबसे मूल्यवान निजी कंपनी बनी, ठीक है, वो रिलायंस कंपनी। नेक्स्ट है, भारत ने किस देश को कार्वेट आईएनएस किरपान उपहार में दिया? तो वियतनाम को दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या दिया है? कार्वेट आईएनएस किरपान।
नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने अग्निअस्त्र फर्स्ट कहाँ आयोजित किया? ठीक है, तो लद्दाख में आयोजित किया। नेक्स्ट है, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय खेल फिल्म महोत्सव की मेजबानी की कोलकाता ने। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सा देश भारत में दो नई वाणिज्य दूतावास खोलेगा? तो अमेरिका खोलेगा। नेक्स्ट है, गृह मंत्री अमित शाह ने बलिदान स्तंभ का उद्घाटन किया, कहाँ पे किया? श्रीनगर में, जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है, मिस्र का सर्वोच्च राज्य सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया गया, किनको सम्मानित किया गया? पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, भारत इन पेरिस अभियान शुरू की गई, कहाँ पे? नई दिल्ली में शुरू की गई। नेक्स्ट है, सिविल नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड का संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से है? ठीक है, तो अनुच्छेद ए चौवालीस से है। नेक्स्ट है, पहली महिला कबड्डी लीग का खिताब जीता, कौन जीता? उमा कोलकाता ने जीता। नेक्स्ट है, किस राज्य के अमरोहा ढोलक, बहुत इंपॉर्टेंट है, को जीआई टैग मिला? ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के अमरोहा ढोलक को जीआई टैग मिला। खर्ची पूजा किस राज्य से संबंधित है? तो त्रिपुरा से संबंधित है। हेमिस मठ महोत्सव का आयोजन किया गया, लद्दाख में किया गया। नेक्स्ट है, पुस्तक the Yoga Sutras for children के लेखक हैं, तो रूपा पई हैं। नेक्स्ट है, फीफा रैंकिंग में भारत का स्थान हंड्रेड है, ठीक है, और फर्स्ट पोजीशन पर अर्जेंटीना है। नेक्स्ट है, किस राज्य के ईशाद आम को जीआई टैग मिला? बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन आम? ईशाद आम को जीआई टैग मिला कर्नाटक के, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, under twenty FIFA world cup 2023 का खिताब जीता, उरुग्वे ने जीता। नेक्स्ट है, माउंट मेयोन ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो फिलीपींस में स्थित है माउंट मेयोन ज्वालामुखी। नेक्स्ट है, मियावाकी पद्धति का संबंध है, किससे संबंध है? ये वृक्षारोपण से संबंधित है। नेक्स्ट है, जोहा किस फसल का किस्म है? ठीक है, तो ये राइस चावल का एक किस्म है। नेक्स्ट है, हेलमंद नदी विवाद किन दो देशों के बीच? ठीक है, अफगानिस्तान और ईरान के बीच न, इस नदी से संबंधित विवाद चल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है, जम्बू चिड़ियाघर किस राज्य में खोला गया? ठीक है, तो जम्बू जम्मू कश्मीर में खोला गया, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, माता खीर भवानी मेला किस राज्य में आयोजित किया गया? ठीक है, तो जम्मू एंड कश्मीर में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, मोतीहारी अमलेखगंज तेल पाइपलाइन फेज टू का संबंध भारत और किस देश से है? नेपाल से है। नेक्स्ट है, महिला वॉलीबॉल चैलेंज कप 2023 का खिताब जीता। किसने जीता? भारत ने जीता। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हम लोगों ने जितने भी करंट को डिस्कस किया बहुत इंपॉर्टेंट है, अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपको इस video से किसी भी प्रकार का बेनिफिट होता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
है डब्ल्यू एच ओ ने अजरबैजान और किस देश को मलेरिया मुक्त देश घोषित किए? ठीक है, तो तजाकिस्तान। अजरबैजान और तजाकिस्तान को हु ने अर्थात वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मलेरिया मुक्त घोषित किया है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, नेटो का इकतीसवां सदस्य देश बना, कौन बने हैं? फिनलैंड, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल ने भारत में पहली बार गाय की देसी नस्ल गिर का क्लोन बछड़ा तैयार किया, जिसका नाम है, इसका नाम क्या है? गंगा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य की विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग को, ठीक है, बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग मिला? ठीक है, तो ये जम्मू एंड कश्मीर की है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, किस राज्य के मरचा चावल को जीआई टैग मिला है? ठीक है, तो बिहार के मरचा चावल को जीआई टैग मिला है। यहाँ पे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रिसेंटली में जीआई टैग मिला है उसको मैंने इंक्लूड किया है। ठीक है, नेक्स्ट है, किस राज्य की वुड कर्विंग को जीआई टैग मिला? तो लद्दाख के। नेक्स्ट है, किस राज्य की नागरी दुबराज चावल को जीआई टैग मिला? तो छत्तीसगढ़, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य के लंगड़ा आम को जीआई टैग मिला? तो उत्तर प्रदेश के लंगड़ा आम को जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट है, किस राज्य की कंबम अंगूर को जीआई टैग मिला? बहुत इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु के। नेक्स्ट है, किस राज्य की गोंडा पेंटिंग को जीआई टैग मिला? तो मध्य प्रदेश की गोंडा पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया। नेक्स्ट है, किस राज्य के मनाम दुराई मिट्टी के बर्तन को जीआई टैग मिला है? बहुत इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु के। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत और कौन सा देश रूपी में व्यापार करने पर सहमत हुए? तो मलेशिया। भारत और मलेशिया सहमत हुए कि हम लोग रूपी में व्यापार करेंगे। नेक्स्ट है, किस देश में नए संविधान पर जनमत संग्रह कराए? उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट है, फ्रांस ने बास्टिल डे परेड में किसे आमंत्रित किया? तो नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किए थे। नेक्स्ट है, केरल में पहला सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक जहाज लॉन्च किया गया, जिसका नाम है सूर्य मशु, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, गर्मियों में पानी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट पेश करने वाला पहला राज्य बना, तो केरल, देश का पहला राज्य बना केरल, जो जल
बजट पेश किया। जल बजट किस लिए पेश किया गया? गर्मी में पानी की समस्या को निपटने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, बाजरा के उत्पादन को बढ़ाने के लिए कहाँ मिलेट्स महोत्सव आयोजित किया गया? तो जोधपुर, राजस्थान में। नेक्स्ट है, कौन सा देश अमेरिका से हेलफायर मिसाइल और एम के फिफ्टी फोर टॉरपीडो खरीदेगा? तो भारत खरीदेगा। नेक्स्ट है, बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया, कौन? बहरीन। नेक्स्ट है, किस देश ने नया ओफेक थर्टीन जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किए? तो इजराइल ने। नेक्स्ट है, 2023 को जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो कर्नाटक, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, ICC men's T twenty I cricket में अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन बनी? ठीक है, तो किम कॉटन, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस देश को पुरुषों के अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी से हटा दिया? ठीक है, तो पेरू को हटा दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच कहाँ आयोजित किया गया? तो अंडमान एंड निकोबार में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया गया, किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आरबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने अब तटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान कहाँ आयोजित किया? तो मुंबई में आयोजित किया। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र बना? ठीक है, तो महाराजगंज में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा तुलसी घाट बहाली परियोजना का शुभारंभ किया? तो युगांडा में, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ खुलेगा? तो बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल ट्रायल किया गया, कहाँ पे किया गया? कोलकाता में। नेक्स्ट है, किस देश में H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत दर्ज की गई? तो चीन में। नेक्स्ट है, किस कंपनी को मिनी रत्न कैटेगरी फर्स्ट का दर्जा दिया गया? ठीक है, तो solar energy corporation of India को दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो नई दिल्ली में हुआ है। नेक्स्ट है, बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश बना, घाना। नेक्स्ट है, भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया? तो तेलंगाना में किया गया। नेक्स्ट है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में बूजी ब्रिज का उद्घाटन किया? बहुत इंपॉर्टेंट है, मोजाम्बिक में। ठीक है, नेक्स्ट है, फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? तो नंदिनी गुप्ता ने जीता। नेक्स्ट है, थावे उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो गोपालगंज में सेलिब्रेट किया जाता है, गोपालगंज यानी बिहार में, ठीक है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का संस्थापक सदस्य बना नेपाल। नेक्स्ट है, 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार कौन सा देश बना? तो अमेरिका बना है। नेक्स्ट है, किस देश में भारतीय उच्च आयोग ने अपना सोलहवां वीजा आवेदन केंद्र शुरू किया? तो बांग्लादेश में शुरू किया। नेक्स्ट है, एप्पल ने भारत में कहाँ अपना पहला स्टोर लॉन्च किया? तो मुंबई में लॉन्च किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसे प्रवासी भारतीय सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया? तो राजा सुब्रमण्यम को सम्मानित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, इसरो किस देश का टेल ई ओ एस टू उपग्रह को लॉन्च करेगा? ठीक है, तो सिंगापुर के। नेक्स्ट है, चुनाव आयोग ने कहाँ से पहली बार वोट फॉर होम की शुरुआत की? तो कर्नाटक से, ठीक है। बुजुर्गों के लिए जो जा नहीं सकते हैं उसके लिए वोट फॉर होम लॉन्च किया, कहाँ से? कर्नाटक से। नेक्स्ट है, डिजिटल लेन देन में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो बेंगलुरु शीर्ष पर है। नेक्स्ट है, किस देश के क्रिकेटर गैरी बैलेंस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की? ठीक है, तो इंग्लैंड के, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया? ठीक है, तो आशा भोसले को दिया गया। नेक्स्ट है, किस देश ने अपना पहला operational earth observation satellite Taifa first launch किया? तो केनिया ने, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला आईएएफ अधिकारी कौन बने? ठीक है, तो दीपिका मिश्रा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप लॉन्च की, ठीक है, स्पेस एक्स ने लॉन्च किया लेकिन ये फेल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है, सबसे अधिक तालाबों और जलाशयों वाले राज्यों की सूची में शीर्ष पर है, ठीक है, तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा तालाब और जलाशय पाए जाते हैं, ठीक है, इंडिया में। नेक्स्ट है, कहाँ खोमजोम दिवस मनाया गया? ठीक है, तो मणिपुर में सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट है, किस देश में फंसे भारतीयों को लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया? तो सूडान में, सूडान में फंसे लोगों को लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? ऑपरेशन कावेरी, ठीक है। नेक्स्ट है, सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया? तो सचिन तेंदुलकर के नाम पर एक गेट का अनावरण किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किस राज्य के माना गांव को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया? तो उत्तराखंड के माना गांव को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसी गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो एलेसेंड्रा कोराप को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, शारजाह स्टेडियम में किस भारतीय खिलाड़ी के नाम पर एक स्टैंड का नाम रखा गया? तो सचिन तेंदुलकर के नाम पर रखा गया। ठीक है, यहाँ पे गेट का नाम और यहाँ पे स्टैंड का नाम, ठीक है, दोनों में आप अंतर देख सकते हैं। नेक्स्ट है, माउंट अन्नपूर्णा जो नेपाल में स्थित है पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बने अर्जुन वाजपेयी, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसे चौंसठ साल बाद व्यक्तिगत रूप से रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला? ठीक है, तो दलाई लामा को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 का खिताब जीता उड़ीसा एफसी ने, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, अमेरिका के किस राज्य में दीपावली के आधिकारिक छुट्टी घोषित की गई? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पेंसिल्वेनिया, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा भारत के पहले डिजिटल साइंस पार्क का शिलान्यास किया? तिरुवनंतपुरम केरल में, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट है, अज्ञात मृत शरीरों के लिए डीएनए डाटाबेस तैयार करेगा हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट है, भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो रेल को सफलतापूर्वक संचालित किया गया कोलकाता हुगली नदी के नीचे, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, चीन ने अरुणाचल प्रदेश के कितने स्थानों को अपना बताते हुए उनका नाम परिवर्तित कर दिया? ठीक है, तो 11 स्थानों का नाम परिवर्तित कर दिया है। ठीक है, चीन कहता है कि ये 11 स्थान हमारा है, ठीक है, और उसका नाम वो बदल दिया है। ठीक है, चीन अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत का दक्षिण भाग मानता है और उस भाग का नाम वो बुलाते हैं जंग नाम। ठीक है, इस भाग को वो क्या कहते हैं? जंग नाम कहते हैं चीन लोग। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने असम के किस उद्यान में गज उत्सव, ठीक है, 2023 का उद्घाटन किया? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में, बहुत इंपॉर्टेंट है। विरासत पशु हाथी का संरक्षण के लिए ये गज उत्सव मनाया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बन गया। ठीक है, सीरिया। नार्को स्टेट किसे कहते हैं? सीरिया अपनी अर्थव्यवस्था चलाने के लिए नशीली चीज़ों का अधिकतम निर्यात करते हैं, इसलिए इसको नार्को स्टेट कहा और दुनिया में सबसे बड़ा नार्को स्टेट है सीरिया। नेक्स्ट है, किस भारतीय राजनीतिक पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला? तो आपको मिला आम आदमी पार्टी को। ठीक है, अभी देश में छह राष्ट्रीय पार्टी है। ठीक है, छह राष्ट्रीय कौन कौन सी पार्टी है उसको देख लेते हैं। पहला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, 1885 में इसकी स्थापना हुई थी।
भारतीय जनता पार्टी 1980 में स्थापना हुई थी। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी 1964 में स्थापना हुई थी। बहुजन समाज पार्टी उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना हुई थी। नेशनल पीपुल्स पार्टी 2013 में स्थापना हुई थी। आम आदमी पार्टी 2012 में स्थापना हुई थी। रिसेंटली में आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है business leader of the decade award से सम्मानित किया गया। किसको सम्मानित किया गया? कुमार मंगलम बिरला को। नेक्स्ट है राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत चुना गया, ठीक है, गंजम जिला पंचायत उड़ीसा का, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है जर्मनी के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द मेरिट दिया गया एंजेला मार्केल को, ठीक है। नेक्स्ट है यूक्रेन के राष्ट्रपति को किस देश ने अपना सर्वोच्च सम्मान order of the white eagle से सम्मानित किया? तो पोलैंड ने, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया रतन टाटा को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है दुनिया का दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल कहाँ स्थित है? तो अटलांटिक महासागर में स्थित है। किस देश के प्रधानमंत्री आठवें रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि थे? ठीक है, तो इटली के प्रधानमंत्री जॉर्जियो मेलोनी को आठवें रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कौन सा देश ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना? बहुत इंपॉर्टेंट है, मिस्र, ठीक है। नेक्स्ट है सरस्वती सम्मान 2022 दिया गया, ठीक है, 2022-23 में दिया गया है, किसको दिया गया है? शिव शंकरी को, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि कोई ऐसा करंट नहीं है जो ओल झोल वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक। नेक्स्ट है एबल पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, लुइस कैफरेली को दिया गया है। नेक्स्ट है भारतीय वायुसेना ने किस देश में शिन्यू मैत्री अभ्यास में भाग लिया? तो जापान में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है थानथाई पेरियर वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य का अठारहवां वन्य जीव अभ्यारण्य बनेंगे? तो तमिलनाडु का, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है किसने नासा के क्रू सिक्स मिशन को लॉन्च किया? तो जैक्सा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 2023 को एशिया शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया? ठीक है, तो डी गुकेश, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है
किसने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती? तो कर्नाटक ने। नेक्स्ट है, किसने 2022 का BBC India sports women of the year का खिताब जीता? तो मीराबाई चानू। नेक्स्ट है, तेईसवां राष्ट्रमंडल कानून सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो गोवा में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, सेवलोन इंडिया अपनी स्वस्थ भारत मिशन के लिए दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर बनाया, तो सचिन तेंदुलकर को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बहरीन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? तो मैक्स वर्स्टापेन ने जीता। नेक्स्ट है, किस देश में छिपकली की एक नई प्रजाति फाइलूरस फिम्ब्रियाटस खोजी गई? तो ऑस्ट्रेलिया में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, भारतीय वायुसेना यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला बनी, ठीक है, शालिजा धामी, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया, शिप्रा दास को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, भूमचू उत्सव कहाँ मनाया गया? ठीक है, तो सिक्किम में मनाया गया। नेक्स्ट है, प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार के विजेता बने तो सर डेविड चिपरफील्ड बने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, पाँच दिवसीय योशांग उत्सव कहाँ मनाया गया? मणिपुर में सेलिब्रेट किया गया। भारतीय रेल ने किस स्टेशन से भारत गौरव ट्रेन शुरू किया? तो मुंबई से, मुंबई से मदुरई के बीच। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया? तो कर्नाटक में, ठीक है, हुगली रेलवे प्लेटफॉर्म। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे बड़ा टूलिप गार्डन कहाँ खुला? तो जम्मू कश्मीर में खुला। नेक्स्ट है, वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला बनी, ठीक है, सुरेखा यादव। नेक्स्ट है, संयुक्त अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र भारत और किस देश के बीच संपन्न हुआ? तो सिंगापुर, ठीक है, कहाँ पे हुआ? जोधपुर में, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, स्विस फॉर्म IQ air की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित देश चाड, ठीक है, और भारत का स्थान कितना है? आठवां है, ठीक है। नेक्स्ट है, 2023 रिपोर्ट के अनुसार स्वतंत्रता के बाद भारत में महिला साक्षरता दर कितने प्रतिशत बढ़ी? तो 9 प्रतिशत। नेक्स्ट है, CO2 carbon dioxide आयात करने वाले और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना, ठीक है, डेनमार्क, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, सरकारी सर्वेक्षण के अनुसार कितना प्रतिशत ग्रामीण परिवारों के पास शौचालय की सुविधा नहीं है? तो अभी तक 21 प्रतिशत लोगों के पास शौचालय नहीं है, ठीक है, ग्रामीण परिवारों के पास। नेक्स्ट है, दुनिया के टॉप एयरपोर्ट की लिस्ट में कौन सा एयरपोर्ट टॉप पर है? तो सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट। नेक्स्ट है, यूक्रेन को मिग 29 विमान देने वाला
पहला नेटो सदस्य देश बना पोलैंड। ठीक है, पोलैंड के द्वारा यूक्रेन को मिग 29 विमान दिया गया है। कौन सा देश सबसे कम विकसित देशों की सूची से बाहर हुआ? ठीक है, तो भूटान। नेक्स्ट है, दुनिया के महानतम स्थानों की टाइम सूची में किस भारतीय स्थान को शामिल किया गया? लद्दाख एवं मयूरभंज को शामिल किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में कौन शीर्ष पर है? तो अफगानिस्तान, और भारत का स्थान कितना है? तेरहवां है। नेक्स्ट है, गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार किसे दिया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, शक्तिकांत दास को दिया गया। नेक्स्ट है, अभ्यास सी ड्रैगन 23 में भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना का पी एटी वन विमान कहाँ पहुंचा? तो यूएसए पहुंचा है, यहाँ जाके भाग लेंगे। नेक्स्ट है, संगीत कलानिधि पुरस्कार किसे दिया गया? बॉम्बे श्री को दिया गया है। नेक्स्ट है, किस देश के पूर्व क्रिकेटर टिम पेन ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में कौन सा देश शीर्ष पर है? ठीक है, तो फिनलैंड, भारत का स्थान 126वां। नेक्स्ट है, कहाँ हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर स्टेडियम का नाम रखा गया? तो रायबरेली। ठीक है, नेक्स्ट है, किस देश में 30 वर्षों में पहली बार पोलियो के मामले दर्ज किए गए? बुरुंडी। नेक्स्ट है, घोड़ों का त्यौहार घोड़े जत्रा, ठीक है, कहाँ मनाया गया? नेपाल में। नेक्स्ट है, किसे असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर तपन सैकिया को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को वेस्ट ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड से सम्मानित किया? तो भारत के। नेक्स्ट है, खबरों में रहा सिनियाह द्वीप किस देश में स्थित है? तो यूएई में स्थित है। ठीक है, टोटल वन लाइनर है, हम लोग बहुत कम समय में अधिक से अधिक करंट को डिस्कस करेंगे, ठीक है, ताकि आपका समय भी बचे और आपका रिवीजन भी हो जाए। नेक्स्ट है, महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किसने जीता? मुंबई इंडियंस ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, दिल्ली कैपिटल को हराकर मुंबई इंडियंस ने महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है। नेक्स्ट है, किस बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया? तो फर्स्ट सिटीजन बैंक ने, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, होपी किस देश में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है? तो अमेरिका में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है होपी। नेक्स्ट है, किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला? तो हिमाचल प्रदेश के, बहुत इंपॉर्टेंट है।
फुलंगे नामक पुस्तक का विमोचन हुआ, इसके लेखक हैं लेखनाथ छेत्री। नेक्स्ट है, मैत्री पाइपलाइन भारत और किस देश के बीच हुआ, उद्घाटन हुआ? तो बांग्लादेश। नेक्स्ट है, किस देश के माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट की घटना हुई? इंडोनेशिया। नेक्स्ट है, 19वीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की थाईलैंड ने। नेक्स्ट है, न्यूयॉर्क के मैनहट्टन संघीय जिला के न्यायालय के न्यायाधीश बनने वाले पहले भारतीय बने, ठीक है, पहले भारतीय अमेरिकी बने अरुण सुब्रमण्यम, ठीक है। नेक्स्ट है, सेवानिवृत्त अग्निवीरों के लिए केंद्र औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F एवं बी एस एफ को कितना प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की गई? तो 10%। नेक्स्ट है, सेंट्रल जांच ब्यूरो ने आपराधिक गतिविधियों में शामिल भगोड़ों का प्रत्यार्पण के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? तो ऑपरेशन त्रिशूल, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, दो ऑस्ट्रेलियाई विश्वविद्यालय वोलोंगोंग और डिकिन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किए जाएंगे? गुजरात के गिफ्ट सिटी में। नेक्स्ट है, ईरानी कप 2023 जीता, बहुत इंपॉर्टेंट है, शेष भारत ने जीता। नेक्स्ट है, मतुआ मेला मनाया गया कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है, Bipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, रचना बिष्ट रावत, ठीक है। नेक्स्ट है, a matter of the heart education in India, ठीक है, पुस्तक लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई? तो अनुराग बेहर के द्वारा लिखी गई, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम लोगों ने मार्च मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस किया जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिहार स्पेशल है, ठीक है। अगर आप बिहार के किसी भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है। बिहार से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CURRENTS है उसको मैंने इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। इसमें हम लोग 50 प्लस करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने इसमें इंक्लूड किया है, 50 प्लस क्वेश्चन को इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आप बिहार के किसी भी जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, चाहे आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो या टीचर, टीचर की तैयारी कर रहे हो। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं बिहार स्पेशल करंट है, जून मंथ के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट को हम लोग डिस्कस करेंगे। टोटल ऑनलाइनर है, बहुत कम समय में हम लोग अधिक से अधिक करंट को डिस्कस करेंगे। पहला है, जून 2023 को बिहार की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन पटना से किस स्टेशन के बीच चलाई गई? तो पटना से रांची के बीच चलाई गई। बहुत इंपॉर्टेंट करंट है भाई, ठीक है। पहली बिहार की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन पटना से रांची के बीच चलाई गई।
सेकंड है, बिहार में जी ट्वेंटी समूह की एक बैठक जून 2023 को आयोजित किया गया। तो कहाँ पे आयोजित किया गया? पटना में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में विराट रामायण मंदिर के निर्माण कार्य शुरू की गई? ठीक है, तो पूर्वी चंपारण में शुरू की गई। नेक्स्ट है, किस राज्य में बिहार क्राफ्ट मेला का आयोजन किया गया? ठीक है, तो गुजरात में आयोजन किया गया। नेक्स्ट है, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार बिहार को किस स्थान के लिए सम्मानित किया गया? तो बिहार को तीसरे स्थान के लिए सम्मानित किया गया। चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में बिहार के Begusarai Barauni thermal power station को स्थान मिला। ठीक है, यानी चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में बिहार के जो Begusarai Barauni thermal power station है उसको प्रथम स्थान मिला है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में आम महोत्सव का आयोजन किया गया, कहाँ पे किया गया? पटना में किया गया। नेक्स्ट है, मुंबई में आयोजित राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन में बिहार का प्रतिनिधित्व किया। ठीक है, अवध बिहारी चौधरी ने प्रतिनिधित्व किया। ठीक है, अवध बिहारी चौधरी क्या है? बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग का नाम बदलकर किया गया। ठीक है, तो विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं तकनीकी शिक्षा विभाग कर दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के किस विभाग द्वारा निपुण संवाद नामक मासिक पत्रिका के पहले अंक का लोकार्पण किया गया? तो शिक्षा विभाग के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार बिहार का स्थान है सबसे अंतिम। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार में नारी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए एंड्रॉयड एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, रक्षक। ठीक है, एप्लीकेशन का नाम है रक्षक, विकसित किया गया। किसके द्वारा किया गया? ए एन कॉलेज के द्वारा किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार सरकार द्वारा घोषणा की गई है कि बिहार का चौथा एयरपोर्ट स्थापित किया जाएगा। कहाँ पे किया जाएगा? पूर्णिया में बिहार का चौथा एयरपोर्ट स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है, खुदाई में बिहार में 1100 साल पुरानी भगवान हरिहर की मूर्ति प्राप्त हुई है। कहाँ से प्राप्त हुई? नवादा से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा अध्यक्ष ने नई पुस्तक मृत्युंजयी का विमोचन किया। इसके लेखक हैं कौन है? भगवत झा आजाद, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार राज्य महिला एवं बाल विकास निगम का प्रबंधक निदेशक नियुक्त किया गया, वंदना प्रेयसी को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट है, नई पुस्तक जमीन की बात, पुस्तक का नाम क्या है? जमीन की बात के लेखक हैं श्यामल किशोर पाठक। नेक्स्ट है, यहाँ बिहार छूटा हुआ है, ठीक है। बिहार सरकार ने राज्य के सरकारी विद्यालयों में छात्रों या शिक्षकों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के लिए एक पोर्टल विकसित किया है। उस पोर्टल का नाम है ई शिक्षा कोष पोर्टल, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के द्वारा बिहार के किस विरासत को संरक्षण प्रदान करने के लिए विरासत उपनियमों का मसौदा तैयार किया? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। राजगीर जो नालंदा में है, अशोक स्तंभ पूर्वी चंपारण, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है, बिहार के पंचाने नदी को पुनर्जीवित करने के लिए पंचाने नदी बचाओ अभियान चलाया जा रहा है। कहाँ चलाया जा रहा है? नालंदा में, ठीक है। नेक्स्ट है, थाईलैंड में आयोजित होने वाली चौबीसवें एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के खिलाड़ी का चयन हुआ, ठीक है। किसका चयन हुआ? भूषण कुमार का चयन किया गया। नेक्स्ट है, जून 2023 को पुणे में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर रग्बी बालक प्रतियोगिता में चैंपियन बना। कौन बना? बिहार बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जून 2023 में 89वीं बिहार राज्य ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप का आयोजन किया गया, पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, जून 2023 मध्य प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय ग्रेपलिंग प्रतियोगिता में बिहार की टीम ने स्वर्ण पदक जीता, ठीक है। तो बिहार के टीम ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो 35 स्वर्ण पदक जीते हैं। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले के बथनाहा से विराटनगर के बीच कार्गो ट्रेन सेवा का शुरुआत किया गया? ठीक है, तो अररिया। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित 66वीं नेशनल स्कूल गेम्स में बिहार को कौन सा स्थान मिला? तो चौदहवां स्थान मिला। नेक्स्ट है, 2023 के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिया गया, ठीक है, गायत्री कुमारी को दिया गया जो बिहार से है। नेक्स्ट है, साहित्य अकादमी पुरस्कार मैथिली भाषा के लिए किसे दिया गया? अक्षय आनंद सन्नी को दिया गया। उनके कविता संग्रह ओल कतरा झोल कतरा के लिए उनको दिया गया। नेक्स्ट है, बिहार के किसे भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का नया प्रमुख नियुक्त किया गया? ठीक है, बिहार का है वो, ठीक है, तो वो है रवि सिन्हा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
ऑपरेशन मैन के नाम से भी इनको जाना जाता है, मशहूर है, ठीक है। नेक्स्ट है 2023 के लिए मैथिली गायिका को बिहार रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया। किनको? सोनी चौधरी को बिहार रत्न सम्मान दिया गया 2023 के लिए। नेक्स्ट है, मुंबई में आयोजित राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन में बिहार के किस विधायक को सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान दिया गया? तो शकील अहमद खान को सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के द्वारा किसे हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड से एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर कुमार शुभम को, जो बिहार से है। नेक्स्ट है, जून 2023 को मिस्र के राष्ट्रपति अल सीसी द्वारा पीएम नरेंद्र मोदी को मिस्र के किस सर्वोच्च राजकीय सम्मान से नवाजा गया? ठीक है, तो Order of the Nile, Order of the Nile से सम्मानित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में भारत का स्थान है एक सौ उनतीसवां, ठीक है। कुछ बिहार के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के साथ साथ national international को भी मैंने इसमें इंक्लूड किया जो बिहार से, बिहार के एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आरबीआई डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया स्वामीनाथन जानकी रमन को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट है, जून 2023 को किस लेखक को जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सलमान रुश्दी को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, जून 2023 को गोरखपुर स्थित गीता प्रेस के 100 साल पूरे होने पर इसे किस सम्मान से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। किसको? गीता प्रेस को। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने किस देश को स्वदेश निर्मित मिसाइल कार्वेट आईएनएस किरपान उपहार में दिया? ठीक है, तो वियतनाम को दिया। नेक्स्ट है, भारत ने उड़ीसा तट से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया। नेक्स्ट है, किस राज्य ने प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए एयर प्यूरिफायर वाली बसें लॉन्च की? पश्चिम बंगाल ने। नेक्स्ट है, विश्व महासागर दिवस की थीम है planet ocean tides are changing. Next है, महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो भारत ने। नेक्स्ट है, हाल ही में रिजर्व बैंक का उप कार्यालय किस राज्य में खोला गया? ठीक है, तो नागालैंड में खोला गया। नेक्स्ट है, भारतीय सेना और मालदीव राष्ट्रीय रक्षा बल के बीच उत्तराखंड में संयुक्त सैन्य अभ्यास, कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ? एक्स एकुवेरिन अभ्यास। नेक्स्ट है, बहुराष्ट्रीय शांति स्थापना संयुक्त अभ्यास एक्स खान कोवेस्ट 2023 कहाँ शुरू हुआ? ठीक है, मंगोलिया में शुरू हुआ। नेक्स्ट है, 45वीं यूरोपीय निबंध पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया, अरुंधति रॉय को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, गुजरात टाइटंस को हराकर कौन सी टीम पांचवी बार आईपीएल चैंपियन बनी? तो चेन्नई सुपर किंग पांचवी बार आईपीएल चैंपियन बनी। लास्ट करंट है, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बलिदान स्तंभ की आधारशिला कहाँ रखी? ठीक है, तो जम्मू एंड कश्मीर में उन्होंने आधारशिला रखी। ठीक है, अगर आपको मेरे इस video से किसी प्रकार का बेनिफिट होता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching. पहला है, अभिनेता संजय मिश्र जो बिहार के निवासी है कि कौन सी लघु फिल्म को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया है? तो इनकी फिल्म गिद्ध को ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी फिल्म ने एशिया इंटरनेशनल कंपटीशन भी जीता है। ठीक है, नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जीवनी अतरंग दोस्तों की नज़र में नीतीश कुमार का विमोचन किसने किया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लालू प्रसाद यादव के द्वारा, पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव के द्वारा इनकी जो जीवनी है इसका विमोचन किया गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इसका जो लेखक है अतरंग दोस्तों की नज़र में नीतीश कुमार, ठीक है, इसका जो लेखक है वो है उदयकांत, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, पटना में बन रहे बापू टावर का उद्घाटन कब किया जाएगा? तो 2 अक्टूबर 2023 को किया जाएगा। नेक्स्ट है, 19 जुलाई 2023 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा राजकीय मलमास मेला का उद्घाटन किया गया। कहाँ किया गया? राजगीर में किया गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय कृषि बागवानी प्रदर्शनी में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए प्रथम पुरस्कार दिया गया। किसको दिया गया? बिहार को दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, किस विभाग को दिया गया? तो बिहार कृषि विभाग के उद्यान निदेशालय को पहला पुरस्कार दिया गया। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, वर्ष 2015-16 में बिहार की गरीबी कितनी थी? इक्यावन पॉइंट एट नाइन परसेंट थी, जो घटकर अब कितना हो गया है? तैंतीस पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिए।
ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री की सफल लॉन्चिंग में बिहार के दो होनहार थे। कौन कौन? अमिताभ जो डिप्टी प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे और रवि कुमार, ये दोनों बिहार से थे। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कितने साहित्यकारों को मंत्रिमंडल सचिवालय राज्यसभा द्वारा आयोजित समारोह में हिंदी से भी सम्मान एवं पुरस्कार दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उनतीस। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा माइक्रो फाइनेंस बाजार बना कौन? बिहार। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो तमिलनाडु को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस फिल्म को ऑस्कर के नैरेटिव यानी कथा श्रेणी में शामिल किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है, चंपारण मटन को, ठीक है। बिहार सरकार ने 2021-22 के लिए कितने साहित्यकारों को राजभाषा पुरस्कार प्रदान किया? तो नौ साहित्यकारों को राजभाषा पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, अमृत युवा कला उत्सव का आयोजन बिहार में कहाँ आयोजित किया गया? तो पटना में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक में सबसे निचले पायदान पर है, यानी सबसे गरीब बिहार है। नेक्स्ट है, चौदह जुलाई को बिहार में किन्नर महोत्सव का आयोजन हुआ, कहाँ पे हुआ? प्रेमचंद रंगशाला पटना में हुआ। नेक्स्ट है, थाईलैंड में आयोजित होने वाली एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन किया गया? ठीक है, तो शशि भूषण सिंह का चयन हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, राज्य स्तरीय वन महोत्सव 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो नीतीश कुमार के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, थाईलैंड में आयोजित होने वाली सोलहवीं स्पोर्ट्स ड्रैगन बोट चैंपियनशिप में बिहार के कितने खिलाड़ी भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पाँच, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के अंतर्गत न्यू दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से बिहार के किस नगर तक नए रूट का उद्घाटन किया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सोन नगर। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के कितने जिलों में वाटर स्पोर्ट सेंटर खोलने की घोषणा की गई? तो सात जिलों में। नेक्स्ट है, प्रिय चाइल्ड लेबर ट्रैकिंग सिस्टम में बिहार को पुरस्कार प्रदान किया गया, कौन सा पुरस्कार दिया गया? रजत पदक दिया गया। नेक्स्ट है, बिहार के किस व्यक्ति को National health care excellence award से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर दिनेश कुमार, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार पक्षी जनगणना 2023 में राज्य में पक्षियों की कितनी प्रजाति पाई गई? तो 205 से अधिक प्रजाति पाई गई। नेक्स्ट है, बिहार में मछली रिसर्च सेंटर का निर्माण होगा, कहाँ पे? मीठापुर पटना में होगा। नेक्स्ट है, बिहार के किस व्यक्ति को रामायण रिसर्च काउंसिल के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में मनोनीत किया गया? तो कामेश्वर चौपाल, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बिहार में चौथा नदी थाना खोला जाएगा, कहाँ पे? कुशेश्वर स्थान दरभंगा में खोला जाएगा। नेक्स्ट है, इंडिया पॉजिटिव द्वारा बिहार यूथ कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन किया गया, कहाँ पे? पटना में किया गया। नेक्स्ट है, मुजफ्फरपुर जिला के लंगट सिंह कॉलेज का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो 24वां स्थापना दिवस मनाया गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। बिहार सरकार ने पंचायतों को टीबी मुक्त करने के उद्देश्य से 12 मई 2023 को कौन सा अभियान चलाया? ठीक है, तो टीबी मुक्त पंचायत अभियान चलाया गया है। हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बाढ़ और सुखाड़ से बचने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो बेफिक्र ऐप लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, मई 2023 को पटना के ज्ञान भवन में आयोजित स्पोर्ट्स कॉन्क्लेव 2.0 में एक नए गेम की शुरुआत की गई है, उसका नाम है ई स्पोर्ट्स गेम की शुरुआत की गई है, ठीक है। नेक्स्ट है, मई 2023 में जारी रिपोर्ट के अनुसार मनरेगा के तहत मजदूरों को काम देने में बिहार का कौन सा जिला अव्वल रहा है? तो जमुई। मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा काम देने वाला जमुई, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी संक्रामक बीमारियों के मामले में राष्ट्रीय स्तर पर बिहार का स्थान है दूसरा। नेक्स्ट है, बिहार राज्य का पहला स्पोर्ट इंजरी सेंटर एवं अस्पताल स्थापित किया जाएगा, ठीक है, जयप्रकाश नारायण अस्पताल। नेक्स्ट है, बिहार स्टार्टअप को मजबूती देने के लिए बिहार का दूसरा बी हब स्थापित किया जाएगा, बिहार राज्य वित्तीय निगम भवन पटना में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में मोम की प्रतिमाओं से सुसज्जित राज्य का पहला म्यूजियम का शुभारंभ किया गया? तो पटना में। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में गंगा नदी पर 89 करोड़ की लागत से पुल का निर्माण किया जाएगा? तो बक्सर जिले में। नेक्स्ट है, झारखंड में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय कराटे चैंपियनशिप में बिहार के किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता? तो प्रेमलता कुमारी। नेक्स्ट है, हाल ही में
बीसीसीआई द्वारा घोषणा की गई है कि बिहार के डैश में इंडोर स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा, पटना में किया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में सोने की खान का पता चला? ठीक है, तो बांका जिले में। नेक्स्ट है, बिहार के किस नगर निगम के द्वारा पहली बार म्यूनिसिपल बॉन्ड लगाया जाएगा? ठीक है, तो मुजफ्फरपुर नगर निगम के द्वारा लगाया जाएगा। बिहार की किस महिला ने मैसेज इंडिया सुपर नेशनल दीवा का खिताब जीता? ठीक है, तो सिलिका ने जीता। हाल ही में मखाना अनुसंधान केंद्र को नेशनल रिसर्च सेंटर का दर्जा दिया गया, यह स्थित है कहाँ पे? दरभंगा में। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित थाईलैंड पैरा बैडमिंटन टूर्नामेंट 2023 में बिहार के किस खिलाड़ी ने दो स्वर्ण पदक जीता? ठीक है, तो हो जाएगा प्रमोद भगत। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार के कितने शहरों में एफएम ट्रांस मेट्रो का उद्घाटन किया? ठीक है, तो नौ। नेक्स्ट है, हाल ही में रोजगार मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार लेबर हब के मामले में बिहार का स्थान रहा दूसरा। नेक्स्ट है, बिहार के मोती झील में पहली बार दसवीं सीनियर नेशनल ड्रैगन बोट प्रतियोगिता आयोजित हुई, वह किस जिले में स्थित है? तो पूर्वी चंपारण में स्थित है। नेक्स्ट है, बिहार में हिसुआ में भगवान बुद्ध के सबसे ऊंची प्रतिमा का निर्माण किया जा रहा है, यह स्थित है नवादा में। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया गया जॉर्जी गोस्पोडिनोव को, जो बुल्गारिया का है। ठीक है, उपन्यास की बात करें, इनका जो उपन्यास है उसका नाम है टाइम शेल्टर। ठीक है, और अनुवादक एंजेला रोडेल को भी उसके साथ दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत का पहला central bank digital currency CBDT का उपयोग करने वाला पहला नगर निगम बना पटना नगर निगम। नेक्स्ट है, ऑस्ट्रेलिया में मेयर पद हासिल करने वाले बने, ठीक है, समीर पांडे जो बिहार से है। नेक्स्ट है, बिहार के डैश में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया, सारण में किया गया जो छपरा में। ठीक है, नेक्स्ट है, बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के नए अध्यक्ष बने देवेंद्र कुमार बने हैं। नेक्स्ट है, कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर के वैज्ञानिकों ने धान की नई किस्म की खोज की। धान की नई किस्म का जो नाम है, क्या नाम है? साबोर कुंवार। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति बने अरविंद पनगड़िया। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा बिहार के निवासी डैश को शौर्य चक्र से नवाजा गया। ठीक है, तो विक्की पांडे को नवाजा गया। नेक्स्ट है, नेशनल वाटर वर्ल्ड में बिहार को डैश स्थान मिला। ठीक है, तो तीसरा स्थान मिला। नेक्स्ट है, कर्नाटक के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने सिद्धारमैया। नेक्स्ट है, मेरी लाइफ मेरा स्वच्छ शहर मेगा अभियान की शुरुआत की गई, नई दिल्ली के द्वारा शुरुआत की गई। एलजीबीटी विरोधी विधायक पारित किया गया युगांडा के द्वारा। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की कुल संख्या है चौंतीस। ठीक है, अभी फिलहाल दो न्यायाधीशों को नियुक्त किया गया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में जो हाईएस्ट न्यायाधीश होना चाहिए चौंतीस, वो पूरा हो चुका है। अभी सुप्रीम कोर्ट में चौंतीस न्यायाधीश हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, नए कानून और न्याय मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया अर्जुन राम मेघवाल को नियोजित किया गया। सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बना महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, तेरह मई 2023 को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस का विषय जल और प्रवासी पक्षी के लिए इसका महत्व। नेक्स्ट है, जी सेवन का उनचासवां शिखर सम्मेलन जापान के डैश में संपन्न हुआ। ठीक है, कहाँ पे? हिरोशिमा में। नेक्स्ट है, क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया हिरोशिमा जापान में। नेक्स्ट है, भारत ने चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार के लोगों की सहायता के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? तो ऑपरेशन करुणा, भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन करुणा चलाया गया। ठीक है, म्यांमार में चक्रवात मोचा आया था जिससे लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गए थे, तो उसके बचाव के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन करुणा चलाया था। तूफान का नाम का सुझाव किसने दिया था? यमन ने दिया था, जो बंगाल की खाड़ी में यह तूफान आया था। नेक्स्ट है, द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास समुद्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और इंडोनेशिया के बीच किया गया। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने आतंकवादियों, गैंगस्टरों और ड्रग्स तस्करों और उसके आपस में जुड़े नेटवर्कों को लक्षित करने के लिए अभियान चलाया गया। कौन सा अभियान चलाया गया? ऑपरेशन ध्वस्त चलाया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, the golden years the many joys of living a good long life एक बुक है जिसका राइटर है, लेखक है, वो है Ruskin Bond. नेक्स्ट है made in India 75 years of business and enterprises के एक ये भी एक बुक है जिसके लेखक हैं अमिताभ कांत। नेक्स्ट है Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills, ठीक है, एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? कस्तूरी रे। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को इन दो देशों ने अपने देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया, ठीक है, फिजी और पपुआ न्यू गिनी के द्वारा अपने देश के जो सर्वोच्च सम्मान होते हैं उससे नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया। नेक्स्ट है, हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति की खोज की गई, कहाँ पे? मिजोरम में। नेक्स्ट है, नेपाल के पर्वतरोही डैश ने रिकॉर्ड 27 बार माउंट एवरेस्ट फतह किया, ठीक है, कामी रीता शेरपा ने। नेक्स्ट है, मई 2023 को जी ट्वेंटी पर्यटन कार्यकारी समूह की तीसरी बैठक आयोजित की गई श्रीनगर, जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है, मई 2023 को F I P I C forum for India Pacific island AIIMS cooperation का आयोजन किया गया, कहाँ पे? पोर्ट मोरेस्बी, जो पपुआ न्यू गिनी में। नेक्स्ट है, मई 2023 को क्वाड शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ, कहाँ? जापान के हिरोशिमा में आयोजित किया गया था। मई 2023, यहाँ पे 2023 हो जाएगा, को नौसेना अभ्यास अल मोहन अल हिंदी भारत और किन देश के बीच हुआ? ठीक है, तो सऊदी अरब के बीच हुआ, भारत और सऊदी अरब के बीच अभ्यास अल मोहन अल हिंदी हुआ। नेक्स्ट है, 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कुल कितने वीरों को कीर्ति चक्र एवं शौर्य चक्र दिए? ठीक है, टोटल सैंतीस लोगों को दिए हैं, उसमें कीर्ति चक्र आठ, शौर्य चक्र उनतीस। नेक्स्ट है, आईपीएल इतिहास में सर्वाधिक शतक लगाने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? विराट कोहली ने बनाया, उन्होंने सात शतक लगाए। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी ने जापान के किस शहर में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो हिरोशिमा में। ठीक है, नेक्स्ट है, दक्षिण एशियाई युवा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते? ठीक है, तो 16 गोल्ड मेडल भारत ने जीते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किनको फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो एन चंद्रशेखरन को। नेक्स्ट है, ओपन समिट 2023 की मेजबानी किस देश ने की? जापान ने। नेक्स्ट है, हाल ही में पेटीएम ने किसे अपना नया प्रेसिडेंट नियुक्त किया? ठीक है, तो भवेशा गुप्ता को नियुक्त किया गया।
नेक्स्ट है, नया यूपीएससी के चेयरमैन बने मनोज सोनी। नेक्स्ट है, केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक है, तो ये हो जाएगा प्रवीण सूद। नेक्स्ट है, आईपीएल में प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली टीम बनी गुजरात टाइटंस। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होमोकॉन 2023 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? उत्तराखंड में किया गया। नेक्स्ट है, दूरसंचार विभाग ने खोए या चोरी हुए मोबाइल फ़ोन को ब्लॉक और ट्रैक करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? संचार साथी पोर्टल लॉन्च किया। नेक्स्ट है, हाल ही में ट्विटर के नए सीईओ के रूप में किसे चुना गया? तो लिंडा याकारिनो को चुना गया। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 जीती? तो हरियाणा ने। नेक्स्ट है, 2023 को इटालियन ओपन पर कब्जा किया डेनियल मेदवेदेव ने किया। नेक्स्ट है, बाकू ओपन 2023 जीता परिणीत उपला। ठीक है, नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है एक मई को। अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान दिवस दो मई को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व रेड क्रॉस दिवस एट मई को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 9 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस 15 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है 21 मई को। विश्व तंबाकू निषेध दिवस 31 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। तो आज हम लोगों ने लगभग 78 प्लस क्वेश्चन को डिस्कस किया है जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मेरे वीडियो से आपको किसी भी प्रकार का बेनिफिट होता है तो आप मेरी इस मेहनत के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।
पहला है, नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में देश के टॉप पाँच जिलों में बिहार के दो जिले शामिल हुए हैं। ठीक है, कौन कौन सा है? पहले पहले स्थान पर है शेखपुरा, दूसरे स्थान पर है पूर्णिया। ठीक है, पश्चिमी चंपारण के किस चावल को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, को जीआई टैग, ठीक है, मिला है? ठीक है, तो मिर्चा चावल को मिला है, मिर्चा राइस को। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाल ही में किस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला? ठीक है, तो आम आदमी पार्टी को मिला है। अभी हमारे देश में छह राष्ट्रीय पार्टी है, कौन कौन से हैं? ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, सेकंड है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी, ठीक है, सीपीआईएम, तीसरा है भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, फोर्थ है बहुजन समाज पार्टी बीएसपी, फिफ्थ है नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी और सिक्स्थ है आम आदमी पार्टी, जो अभी उसको फ़िलहाल जो है राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। तो हमारे देश में कितने राष्ट्रीय पार्टी है? सिक्स राष्ट्रीय पार्टी है अभी हमारे देश में, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार में सीता थापा महोत्सव का आयोजन किया गया औरंगाबाद में, ठीक है। किस राज्य ने one panchayat one play ground project की शुरुआत की? तो केरल ने। दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप की लॉन्च फेल हो गई, किसने लॉन्च किया? ठीक है, इस को लॉन्च किसने किया था? तो स्पेस एक्स ने लॉन्च किया था। नेक्स्ट है, किन की जयंती को राजकीय समारोह के रूप में मनाने की घोषणा की गई? तो दानवीर भीमशाह। नेक्स्ट है, बिहार में थावे महोत्सव का आयोजन किया गया, ठीक है, तो गोपालगंज में किया गया। बिहार में कौन सा रोड मैप लागू किया गया? ठीक है, तो चौथा रोड मैप लागू किया गया। बिहार लोक सेवा आयोग का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो सेवेंटी फिफ्थ स्थापना दिवस सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट है, सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में बिहार का पहला फल और सब्जी निर्यात सेंटर बनाया जा रहा है, ये कहाँ है? पटना में, ठीक है। नेक्स्ट है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट आईजीआर 2022 के अनुसार बिहार को स्थान मिला, सोलहवां स्थान मिला। बिहार के किस साहित्यकार को चंद्रगुप्त साहित्य सम्मान दिया गया? ठीक है, तो इंदिरा दागी को दिया गया। नेक्स्ट है, स्वच्छ पेयजल के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, ठीक है, किसको बनाया गया? स्कूली बच्चों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। बिहार के किस जिले की मछुआ पंचायत को नेशनल पंचायत अवार्ड दिया जाएगा? तो सीतामढ़ी। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सर्वोत्तम क्रियान्वयन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया कर्नाटक को। नेक्स्ट है, जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में बिहार के कितने जिले शीर्ष 10 में शामिल हैं? ठीक है, तो चार जिले को बिहार के चार जिलों को शीर्ष 10 में शामिल किया गया है, ठीक है, जल जीवन सर्वेक्षण 2023 में। देश का सबसे लंबा एक्स्ट्रा डोज केबल पुल बन रहा है बिहार में। सांसद खेल महोत्सव की शुरुआत की गई कहाँ पे? पाटलिपुत्र स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। नेक्स्ट है, पटना मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए किस देश ने 5509 करोड़ दिए? ठीक है, तो जापान ने दिए हैं। भारत निर्वाचन आयोग ने ट्रांसजेंडर समुदाय की किसे स्टेट आइकॉन बनाया? तो मोनिका दास को। नेक्स्ट है, 2023 की संयुक्त राष्ट्र की आंकड़ों के अनुसार दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाला देश जो बन गया है वो बन गया है भारत, ठीक है, दूसरे में चीन है।
वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक ने विश्व के सबसे आपराधिक देश की रिपोर्ट जारी की। सबसे ज़्यादा अपराध कहाँ होता है? वेनेजुएला में। विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग में भारत का जो स्थान है 77 है, ठीक है। यानी सबसे ज़्यादा अपराध कहाँ होता है? वेनेजुएला में, और इंडिया का जो स्थान है 77 है। नेटो का इकतीसवां सदस्य बना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। फिनलैंड बना है अभी इकतीसवां सदस्य नेटो का। नेक्स्ट है 2023 को मलेरिया उन्मूलन पर एशिया पैसिफिक लीडर्स कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया नई दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट है 2023 को पहला वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया नई दिल्ली में। 2023 को शंघाई सहयोग संगठन एससीओ सदस्य राज्यों के विभागाध्यक्षों की बैठक की अध्यक्षता की किसने? गृह मंत्री अमित शाह ने किया, ठीक है। नेक्स्ट है 2023 को वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बनी, ठीक है, तो विंग कमांडर दीपिका मिश्रा, ठीक है। नेक्स्ट है हुरुन का ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 के अनुसार यूनिकॉर्न की संस्था के मामले में भारत का दुनिया में स्थान तीसरा है। 17 से 21 अप्रैल 2023 तक मनाए गए राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार सप्ताह की थीम थी, क्या थी? पंचायतों के संकल्प की सिद्धि का उत्साह। नेक्स्ट है भारतीय उच्च आयोग ने दक्षिणी पश्चिमी बांग्लादेश के किस शहर में अपना सोलहवां वीजा आवेदन केंद्र खोला? ठीक है, तो कुश्तिया शहर में। नदी के अंदर चलने वाली भारत की प्रथम मेट्रो ट्रेन बनी कोलकाता मेट्रो ट्रेन। कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप के छत्तीसवें संस्करण में भारतीय पहलवानों को कुल कितने मेडल मिले? तो चौदह मेडल मिले। नेक्स्ट है साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? तो कृषि मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। किस केंद्र मंत्री ने संगठन से समृद्धि अभियान की शुरुआत की? तो गिरिराज सिंह ने किया। नेक्स्ट है अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य बना हिमाचल प्रदेश। भारत में सबसे ऊंची अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया? तो तेलंगाना में किया गया। किस देश में भारत द्वारा बनाए गए ब्रिज का उद्घाटन विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किया? तो मोजाम्बिक। किस देश के उप प्रधानमंत्री डोमिनिक रॉब जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया? ठीक है, तो ब्रिटेन के हैं।
उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया? गुवाहाटी में किया गया है। ये हो जाएगा आपका गुवाहाटी, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की एकसवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो वाराणसी में किया गया। नेक्स्ट है, एप्पल कंपनी ने भारत में अपना पहला स्टोर किस शहर में लॉन्च किया? तो मुंबई में। किनके द्वारा भारत की बाघ गणना 2022 के पांचवें चक्र के आंकड़े जारी किए गए? तो पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा जारी किए गए 50 वर्ष पूरे होने के लक्ष्य लक्ष्य पर यह जारी किया गया। कितने वर्षों में बाघ गणना जारी किया जाता है? तो चार वर्षों में बाघ गणना जारी किया जाता है। चार वर्षों में वृद्धि जो इस बार हुई है 6.7 परसेंट की वृद्धि हुई है। नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के किस शहर में आयोजित इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस का उद्घाटन किया? तो मैसूर में। नेक्स्ट है, भारत में बाघों की संख्या अब कितनी है? तीन हजार एक सौ सड़सठ बाघ अभी हमारे देश में है। प्रधानमंत्री ने एक पुस्तिका जारी किया जो अगले 25 वर्षों में बाघ संरक्षण के दृष्टिकोण को रेखांकित करेगी। उसका नाम क्या है? अमृत काल का टाइगर विजन। सबसे ज्यादा बाघ किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में 526। दूसरे स्थान पर कर्नाटका 524 है और तीसरे स्थान पर है आपका उत्तराखंड, ठीक है। नेक्स्ट है, एक्स कवच अभ्यास अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में किया गया किसके बीच? थल सेना, वायुसेना और तटरक्षक बलों की संयुक्त सैन्य अभ्यास थी, ठीक है। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गांधी सियासत और सांप्रदायिकता पुस्तक के लेखक कौन है? तो पीयूष बबेले, ठीक है। नेक्स्ट है, 2023 का एबेल पुरस्कार प्रदान किया गया लुइस कैफरेली को प्रदान किया गया। वुमेन्स प्रीमियर लीग WPL, ठीक है, जैसे आईपीएल होता है, यहाँ डब्ल्यूपीएल के पहले संस्करण का फाइनल मुकाबला जो जीता, कौन जीता? मुंबई ने, मुंबई इंडियंस ने जीता है। किसको हराकर? दिल्ली कैपिटल को हराया है, ठीक है, दिल्ली कैपिटल को हरा के जीता है। नेक्स्ट है, जल बजट अपनाने वाला प्रथम राज्य बना केरल, ठीक है। गर्मी में पानी की समस्या को निपटाने के लिए, ठीक है, जल बजट अपनाया गया है। तो पहला राज्य कौन है? केरल। मूर्ख दिवस मनाया जाता है एक अप्रैल को, जैसे हम लोग अप्रैल फूल कहते हैं। डांडी सत्याग्रह दिवस मनाया जाता है 6 अप्रैल को। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। जल संसाधन दिवस 10 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस 13 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। भारतीय सिविल सेवा दिवस 21 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है।
मानव एकता दिवस 23 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। विश्व मलेरिया दिवस 26 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। पहला है बिहार दिवस की थीम, ठीक है, 22 मार्च, ठीक है, 22 मार्च 2023 को, ठीक है, बिहार दिवस सेलिब्रेट किया गया। बिहार दिवस की थीम इस बार जो थी युवा शक्ति बिहार की प्रगति, ठीक है। बिहार का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया, ठीक है, 22 मार्च 2023 को जो बिहार दिवस मनाया गया तो ये कितनी भी बिहार दिवस थे, तो ये 111वीं बिहार दिवस थी जो सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। जल जीवन हरियाली अभियान को मिला एक्सीलेंस अवार्ड, ठीक है, यानी 2023 का जल जीवन हरियाली मिशन को एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है सिमुलेटर मशीन बनाई गई, एनआईटी पटना के छात्र के द्वारा सिमुलेटर मशीन बनाई गई, ठीक है। सड़क के निर्माण सामग्री के नमी की जांच करने के लिए ये मशीन बनाई गई है। मान लीजिए कहीं रोड बन रही है तो उस रोड में क्या नमी है, किस तरह का मटेरियल यूज़ किया गया है, उसको जांच करने के लिए सिमुलेटर मशीन एनआईटी पटना के द्वारा बनाई गई है, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार के डैश को मिला स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 का स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान किसको दिया गया? बबीता गुप्ता को, ठीक है। राज्य स्तरीय तरंग प्रतियोगिता फुटबॉल का खिताब जीता, ठीक है, पटना के द्वारा यह खिताब जीता गया। नेक्स्ट है हिंदी के लिए बत्तीसवें व्यास सम्मान दिया गया, ठीक है, बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 दिया गया डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को, ठीक है। नेक्स्ट है इनका उपन्यास, ठीक है, पागल खाना के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार का दूसरा एम्स बनेगा, कहाँ पे बनेगा? दरभंगा एम्स दरभंगा में बनेगा, ठीक है। बिहार के जमुई की डैश ने बेंगलुरु में आयोजित इंडिया ग्रांड प्रिक्स फोर 2023 में भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता, कौन? अंजनी कुमारी, ठीक है। नेक्स्ट है केंद्र सरकार ने बिहार के कितने जिलों में मीठी क्रांति की शुरुआत करेगी, ठीक है, तो ये हो जाएगा सत्रह जिले में, ठीक है। नेक्स्ट है बाजरा महोत्सव का आयोजन किया गया भोजपुर में, ठीक है। पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने के विनोद चंद्रन, ठीक है। नेक्स्ट है नगर विकास एवं आवास विभाग ने कितने नई विस्तारित शहरों की प्लानिंग एशिया अथॉरिटी को अधिसूचित किया? ठीक है, तो 10 को अधिसूचित किया गया। ठीक है, पहले कितना था? 33 था और 10 मिला के कितना हो गया? टोटल आपका हो गया 43। ठीक है, नेक्स्ट है फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन 2015 लागू करने वाला बिहार कौन सा राज्य बना? ठीक है, बिहार चौथा राज्य बना। पहला है केरल, ठीक है, दूसरा कर्नाटका और तीसरा दिल्ली है और चौथा बना है बिहार। ठीक है, फार्मेसी प्रैक्टिस रेगुलेशन 2015 को लागू करने वाला राज्य बना है चौथा बिहार। ठीक है, नेक्स्ट है फेडरेशन कप नेशनल हैंडबॉल प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता। बिहार महिला टीम ने कांस्य पदक जीता है फेडरेशन कप नेशनल हैंडबॉल प्रतियोगिता में। ठीक है, नेक्स्ट है कितनी पंचायतों पर एक पशु अस्पताल का निर्माण किया जाएगा? तो 8 से 10 पंचायतों पर एक पशु अस्पताल का निर्माण किया जाएगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 22-23 के अनुसार सड़क घनत्व में बिहार का स्थान है तीसरा। ठीक है, बिहार का स्थान कितना है? तीसरा है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर आयोजित C V Raman talent search award में प्रथम स्थान प्राप्त किया। ठीक है, तो दीपक कुमार ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। The book of Bihari literature नामक पुस्तक किसने लिखी? ठीक है, तो अभय कुमार ने लिखी है। नेक्स्ट है बिहार का दूसरा चिड़ियाघर बन रहा है अररिया में। ठीक है, बिहार की किस महिला ने अफ्रीकी महाद्वीप के सबसे ऊंचे पर्वत, ठीक है, किलिमंजारो पर पहुंचकर रिकॉर्ड कायम किया? ठीक है, तो वो है लक्ष्मी झा। ठीक है, नेक्स्ट है केंद्र सरकार ने मार्च 2023 में किस राज्य की सड़क परियोजना के लिए 1807 करोड़ रुपए की मंजूरी दी? ठीक है, तो बिहार के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है राष्ट्रीय सीनियर पैरा टेबल टेनिस प्रतियोगिता में 2 रजत पदक हासिल किया। ठीक है, किसने किया? विद्या कुमारी ने। नेक्स्ट है एससीओ युवा परिषद की 16वीं बैठक किस देश की अध्यक्षता में आयोजित की गई? तो भारत की अध्यक्षता में। नेक्स्ट है पंचानवे ऑस्कर अवार्ड समारोह में भारतीय फिल्म आर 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 के किस गीत को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए ऑस्कर अवार्ड दिया गया? ठीक है, तो नाटू नाटू को। नेपाल के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। ठीक है, तो कौन है? रामचंद्र पौडेल।
नेक्स्ट है, भारत अमेरिका की पांचवी वाणिज्यिक वार्ता बैठक हुई नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक किसकी अध्यक्षता में हुई? तो थाईलैंड की अध्यक्षता में, थाईलैंड में हुई। डिजिटल भुगतान जागरूकता सप्ताह 2023 के अवसर पर हर पेमेंट डिजिटल अभियान का शुरुआत किया, ठीक है, तो आरबीआई के द्वारा किया गया है, भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट है, 2023 का प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार जीता, ठीक है, तो कौन है? डेविड चिपरफील्ड। नेक्स्ट है, संगीत अकादमी द्वारा 2023 के संगीत कला निधि पुरस्कार दिया गया, किसको दिया गया? बॉम्बे जयश्री को दिया गया। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध तमिल लेखक जिन्हें 2022 के लिए प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान दिया गया, शिव शंकरी को दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, इसरो ने अपनी 12 साल पुरानी किस मौसम उपग्रह को सफलतापूर्वक प्रशांत महासागर में गिरा दिया? ठीक है, तो मेगा टॉपिक्स वन को गिरा दिया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में दुनिया का सबसे खुशहाल देश फिनलैंड, ठीक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत की रैंक, ठीक है, भारत की रैंक 2023 में 126 है, ठीक है। Stockholm International Peace Research Institute की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश, आयातक मतलब हथियार को दूसरे देश से खरीदने वाला देश, सबसे ज़्यादा जो हथियार खरीदता है कौन खरीदता है? भारत खरीदता है, भारत आयात करता है, ठीक है। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया? तो कर्नाटक। नेक्स्ट है, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी किस देश के प्रधानमंत्री बने? तो कतर के। 2024 में प्रयाग हिंदी साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा बिहार में। 2023 को विश्व टीबी सम्मेलन का आयोजन किया गया वाराणसी में। नेक्स्ट है, भारत का लिंग अनुपात वर्ष 2036 तक कितना होने की संभावना जताई गई है? तो नौ सौ बावन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बने माणिक साहा, ठीक है। नागालैंड के पांचवी बार मुख्यमंत्री बने नेफ्यू रियो। मेघालय के मुख्यमंत्री बने कॉनराड संगमा, ठीक है।
नेक्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा कितने राज्यों में पीएम मित्र मेगा पार्क स्थापित की जाएंगी? तो सात राज्यों में, ठीक है। वो सात राज्य है तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, आधिकारिक तौर पर ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी का सदस्य बना, कौन बना है? मिस्र। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। दसवें वैश्विक आतंकवाद सूचकांक की रिपोर्ट के अनुसार आतंकवाद से सबसे ज़्यादा प्रभावित देश कौन सा है? अफगानिस्तान, ठीक है। इस सूचकांक में भारत का स्थान कितना है? तेरहवां है, ठीक है। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना भारत, ठीक है, यानी सबसे ज़्यादा हथियार आयात करने वाला देश भारत है। लेकिन तेरह, दो हज़ार तेरह सत्रह और दो हज़ार अठारह बाईस के बीच, ठीक है, ग्यारह परसेंट की जो है इसकी जो है आयात घटी है, तब भी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा हथियार आयातक देश भारत ही है। दूसरे स्थान पर सऊदी अरब है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश जो दूसरे देश को बेचता है तो सबसे ज़्यादा अमेरिका है, ठीक है। दूसरे स्थान पर फ्रांस और तीसरे में चीन है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कोची में आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट क्लब प्रदान किया, ठीक है। किसको प्रदान किया गया है? आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट क्लब प्रदान किया, ठीक है। ये जो आईएनएस द्रोणाचार्य है ये क्या है? कोची केरल में स्थित भारतीय नौसेना का एक प्रशिक्षण प्रतिष्ठान है, ठीक है। बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए आरक्षण दिया गया है कितना? दस परसेंट, ठीक है। साझा बौद्ध विरासत पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, कोंकण अभ्यास भारत और यूके के बीच कहाँ पे हुआ? अरब सागर में। नेक्स्ट है, अभ्यास La Perouse Bharat, America, Japan, France, Britain और ऑस्ट्रेलिया के बीच कहाँ पे आयोजित किया गया? हिंद महासागर में, ठीक है। बोल्ड कुरुक्षेत्र अभ्यास सिंगापुर और भारत के बीच आयोजित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, पुस्तक मुंडका उपनिषद ब्रिज टू इमोर्टलिटी के लेखक पूर्व सांसद है, कौन है? डॉक्टर करण सिंह, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुस्तक Bipin the man behind the uniform के लेखक कौन है? रचना बिष्ट रावत, ठीक है। नेक्स्ट है, एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। तीन मार्च को विश्व वन्य दिवस मनाया जाता है। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है।
तेरह मार्च को धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है। बीस मार्च को विश्व गोरैया दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है 21 मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। मध्य प्रदेश को हराकर ईरानी कप जीता, किसने जीता? शेष भारत ने जीता है, ठीक है। वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट बनी, कौन बनी है? सुरेखा यादव, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला है 112 आकांक्षी जिलों में टॉप फाइव में बिहार के दो जिले को champion of change delta ranking में, ठीक है, रखा गया है। यानी पूरे इंडिया में पाँच जिला को चुना गया, ठीक है, उसमें बिहार के दो जिला है, ठीक है, पहला जिला बांका और दूसरा कटिहार है, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार के इकतालीसवें राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया, ठीक है, तो राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, ठीक है। नेक्स्ट है राज्य के पहले वानिकी कॉलेज का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, तो नीतीश कुमार के द्वारा किया गया, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं पहले वानिकी कॉलेज, ठीक है, ये किसके अंतर्गत में आता है, तो ये किस कॉलेज के अधीन है, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर, ठीक है, भागलपुर के अधीन इसको रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं बिहार बजट, ठीक है, तेईस चौबीस, तेईस चौबीस के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने इसमें इंक्लूड किया है, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। बिहार के वित्त मंत्री कौन है अभी, ठीक है, विजय कुमार चौधरी, इन्हीं के द्वारा बजट पेश किया गया, ठीक है। इस बार का जो बजट का आकार है, ठीक है, दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी करोड़ है, ठीक है। पिछले साल की अगर बात करें तो पिछले साल का जो बजट का आकार था दो लाख सैंतीस हजार छः सौ इक्यानवे करोड़, ठीक है। राजकोषीय घाटा की अगर बात करें तो 2.98 परसेंट रखा गया, ठीक है। नेक्स्ट है केंद्रीय करों के राज्य का हिस्सा, यानी बिहार का जो बजट है उसमें 39.20 परसेंट केंद्रीय करों से उस बिहार को हिस्सा मिलता है, ठीक है, कितना, 39.2 परसेंट। और केंद्र की जो सहायता है, केंद्र जो बिहार राज्य को सहायता करता है उसमें बिहार के बजट में two zero point three percent Bihar को सहायता मिलता है, ठीक है। और 2023-24 की विकास दर की अगर बात करेंगे तो 15.24 परसेंट रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट है बिहार के सात निश्चय दो 2023-24 में कुल व्यय किया जाएगा 5000 करोड़, ठीक है। बिहार को सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आता है, केंद्रीय करों में राज्य का हिस्सा, ठीक है, इसमें 39.20 परसेंट आता है। दूसरे स्थान पर केंद्रीय सरकार से सहायता अनुदान मिलता है, यानी 20.37%। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य का सबसे ज़्यादा पैसा खर्चा कहाँ होता है? सामाजिक सेवा में। ओवरऑल की अगर बात करेंगे तो ठीक है, अगर हम लोग विभाग की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा शिक्षा विभाग में पैसा खर्च किया जाएगा 22.20%। ठीक है, और दूसरे स्थान पर ग्रामीण विकास विभाग को रखा गया है, यानी पहले स्थान पर सबसे ज़्यादा जो खर्चा किया जाएगा शिक्षा विभाग पर, उसके बाद ग्रामीण विकास विभाग पर खर्चा किया जाएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में, ठीक है, देश के सभी राज्यों के बीच बिहार की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर की अगर बात करेंगे, अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर, तो बिहार तीसरे स्थान पर है पूरे इंडिया में। ठीक है, पहले स्थान पर कौन है? आंध्र प्रदेश, 11.43% इसका जो है अर्थ अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर है। और दूसरे स्थान पर राजस्थान है 11.04%। और बिहार का जो अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर है वो कितना है? 10.98% है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट है, 2021-22 में बिहार के सकल राज्य घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर 10.98% रही है। ठीक है, सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला पटना है। ठीक है, 1.15 लाख प्रति व्यक्ति आय है। ठीक है, और सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन है? शिवहर है। ठीक है, ये शिविर नहीं होगा, शिवहर। शिवहर की तुलना में लगभग छः गुना पटना का प्रति व्यक्ति आय अधिक है। ठीक है, यानी पटना का प्रति व्यक्ति आय शिवहर से छः गुना अधिक है। ठीक है, तो हम लोगों ने बिहार बजट और सर्वे और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया। अपकमिंग लेक्चर में हम लोग मार्च मंथ के टोटल करंट अफेयर को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, इस तरह से हम लोग अप्रैल मंथ के करंट अफेयर को कंप्लीट करेंगे। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई भी वीडियो मैं डालूं तो आपको उसको नोटिफिकेशन मिल जाए।
जय हिंद एवरीवन, आज हम लोग 2023 के जनवरी मंथ के कंप्लीट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे, जो वन लाइनर होगा। अगर आप बिहार के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। ठीक है, ये बहुत कम समय में हम लोग डिस्कस करेंगे। वन लाइनर क्वेश्चन होगा जो ज़्यादातर बिहार से रिलेटेड है और कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को हम लोगों ने इसमें इंक्लूड किया है। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं।
पहला है बिहार मतदाता जागरूकता स्वीप आइकॉन कौन बना? ठीक है, तो मैथिली ठाकुर को बनाया गया है।
नेक्स्ट है, छब्बीसवां युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो हुगली में मनाया गया। हुगली कहाँ है? कर्नाटक में, ठीक है। इस युवा महोत्सव की जो विषय थी वो थी विकसित युवा विकसित भारत, ठीक है। नेक्स्ट है, साड़ी महोत्सव विरासत का दूसरा चरण कहाँ आयोजित किया गया? तो दिल्ली में आयोजित किया गया। नेक्स्ट है, रिलायंस जियो ने अपनी 5G सेवा लॉन्च की, ठीक है। बिहार में रिलायंस जियो ने अपनी 5G सेवा कहाँ लॉन्च की? पटना और मुजफ्फरपुर में सबसे पहले लॉन्च किया, ठीक है। बिहार के किस जिले में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर बन रहा है? तो वो है कैमूर में, ठीक है। नेक्स्ट है, किस जिले में डॉक्टर आपके द्वार प्रोजेक्ट शुरू किया गया? ठीक है, तो भोजपुर में शुरू किया गया। नीतीश कुमार ने मिथिला हाट का लोकार्पण किया, ठीक है, कहाँ पे किया? मधुबनी में, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार के किस महिला रंगकर्मी को रंगमंच के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाएगा? तो रूबी खातून को दिया जाएगा, ठीक है। कर्पूरी ठाकुर की जयंती मनाई गई 2023 में, तो कितने भी थी? 99 भी थी, ठीक है। दूसरे तारामंडल का उद्घाटन नीतीश कुमार ने किया, कहाँ पे? दरभंगा में। नीतीश कुमार ने समाधान यात्रा प्रारंभ की, ठीक है, कहाँ पे? पश्चिम चंपारण में। नेक्स्ट है, कौन सा जिला हाथी पांव ग्रसित मरीजों के लिए दिव्यांगता प्रमाण पत्र जारी करने वाला पहला जिला बना? ठीक है, तो पूर्णिया। नेक्स्ट है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कितने द्वीपों का नामांकन परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर किया गया? ठीक है, तो 21, 21 द्वीपों का नाम किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने बालकों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया? तो 11, ठीक है। विश्व आर्थिक मंच की 5 दिवसीय बैठक आयोजित की गई कहाँ पे? दावोस, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। नेक्स्ट है, 2023 के मिस यूनिवर्स की विजेता अमेरिका की आर बॉनी ग्रेबियल को दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा देश यूरोजोन में शामिल होने वाला 20वां देश बना? ठीक है, तो क्रोएशिया। क्रोएशिया ने अपना जो मुद्रा था, जिसे इसका मुद्रा का नाम था कुना, कुना मुद्रा को ये त्याग कर दिया और यूरो को अपना लिया, और यूरो को अपनाने वाला 20वां देश बना है कौन? क्रोएशिया। नेक्स्ट है, मानव सेवा के लिए बहरीन का आई एस ए अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो डॉक्टर संदूक रोइट को प्रदान किया गया, ठीक है। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर में सांसद खेल महाकुंभ के दूसरे चरण का उद्घाटन किया? तो बस्ती उत्तर प्रदेश में किया, ठीक है। नेक्स्ट है, किस संस्था ने ग्रामीण स्वास्थ्य सांख्यिकी रिपोर्ट जारी किया? ठीक है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने जारी किया। नेक्स्ट है, केरल का कौन सा जिला देश का पहला संविधान साक्षर जिला बना? तो कोल्लम। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी ने 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया? हुबली कर्नाटक में। नेक्स्ट है, भारत के सबसे तेज गेंदबाज कौन बने? तो उमरान मलिक बने, जो 155 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उन्होंने गेंद फेंकी है, ठीक है। यानी भारत का सबसे तेज गेंदबाज कौन बने? उमरान मलिक। देश का पहला फुल डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बना केरल, ठीक है। नेक्स्ट है, नासा मिशन अपोलो 7 के अंतरिक्ष यात्री जिनका हाल ही में निधन हुआ, उनका नाम क्या है? वाल्टर कनिंघम। एनटीपीसी ने ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग प्रोजेक्ट की शुरुआत की गुजरात में। नेक्स्ट है, सियाचिन बैटलफील्ड में तैनात होने वाली भारत की पहली महिला आर्मी बनी कौन? कैप्टन शिवा चौहान, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट है, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन बने? तो अब्दुल फताह अल सीसी, जो इजिप्ट या मिस्र के हैं, ठीक है। ये इजिप्ट के राष्ट्रपति हैं, ये इस बार के गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि बने थे, ठीक है।
पहला है, नील कुरिंजी क्या है? ठीक है, तो यह एक पौधा है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, ठीक है, 1972 के अनुसूची तीन में इसको रखा गया है, इस पौधे को संरक्षित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिहार का सर्वश्रेष्ठ महिला थाना का अवार्ड अरवल थाना को दिया गया है, ठीक है। साहित्य अकादमी अनुवाद अवार्ड डॉक्टर रत्नेश्वर मिश्र को दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक कितनी है? 85, ठीक है। इसमें प्रथम जो स्थान पर है वो है जापान, और सबसे खराब जो पासपोर्ट है वो है अफगानिस्तान का, ठीक है। नेक्स्ट है, 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? हुबली कर्नाटक में सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। नौसैनिक अभ्यास वरुण भारत और फ्रांस के बीच किया गया, ठीक है। डीआरडीओ स्थापना दिवस 1 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है।
पराक्रम दिवस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर सेलिब्रेट किया जाता है 23 जनवरी को, ठीक है। शहीद दिवस 30 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। 2023 में 106 व्यक्तियों को पद्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसमें 6 व्यक्तियों को पद्म विभूषण, 9 व्यक्तियों को पद्म भूषण और इक्यानवे व्यक्ति को पद्मश्री दिया गया है। इस इक्यानवे व्यक्तियों में बिहार के 3 विभूतियों को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इधर मैंने नाम लिखा है, ठीक है, बिहार का, और इधर क्षेत्र है, ठीक है। सुभद्रा देवी को दिया गया है कला, ठीक है, पेपर कला के क्षेत्र में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। आनंद कुमार जो सुपर थर्टी के फाउंडर हैं, उनको दिया गया है साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है। नेक्स्ट है कपिल देव प्रसाद को कला के क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। यानी 2023 में बिहार के 3 व्यक्तियों को पद्मश्री से सम्मानित किया। कौन-कौन? सुभद्रा देवी, आनंद कुमार और कपिल देव को।
आज हम लोग वर्ड ऑफ द ईयर 2022 को डिस्कस करेंगे। अलग अलग डिक्शनरी के द्वारा अलग अलग वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर दिया जाता है, ठीक है। तो 2022 में चार वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है अलग अलग डिक्शनरी के द्वारा, तो हम लोग उसको डिस्कस कर लेते हैं। मैंने इधर लिखा है वर्ड और इधर डिक्शनरी। गोबलिन वर्ड को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है, ठीक है। परमा क्राइसिस वर्ड को कोलिंस डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है। होमर वर्ड को कैम्ब्रिज डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है, ठीक है। गैसलाइटिंग वर्ड को मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है, ठीक है। तो ये चार वर्ड को 2022 में अलग-अलग डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर दिया गया है, ठीक है। ये जो परमा क्राइसिस देख रहे हैं आप, इस वर्ड को।